Hi everyone, uh, this is the second part of uh, the video that we are discussing about the uh, consolidation of all the patterns, tricks and the logics for the UPSC prelims. And अभी तक हमने सब्जेक्ट वाइज डिस्कशन किया है पॉलिटी का, ज्योग्राफी का, मैंने हर सेपरेट सब्जेक्ट लेके बात करी है कि किस किस सब्जेक्ट में आपको क्या क्या फोकस रखना है। और प्लस ऑप्शन वाइज हमने डिस्कस किया है कि वन ऑप्शन को कैसे गो थ्रू करना है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड जो फाइव ऑप्शन स्टेटमेंट होता है, सिक्स्थ होता है, सेवन्थ होता है इवन। तो जितना बड़ा स्टेटमेंट है उतना सबसे वल्नरेबल स्टेटमेंट है, गेटिंग दैट। तो वो हमने सबने डिस्कस कर लिया। अब हम लोग आते हैं कि कुछ जेनरिक टॉपिक्स हैं, मतलब कुछ जेनरिक चीज़ें हैं, वो कुछ तो होगी वो हंड्रेड परसेंट मतलब सही हो रही है, कुछ चीज़ें हैं जो मतलब आपको क्वेश्चन के हिसाब से जानी पड़ेगी, गेटिंग दैट। मतलब आपको एक अडेप्टेशन, एक पैटर्न फॉलो करना है कि किसी टाइप के क्वेश्चन में वो डेफिनेटली लगेगी, किसी टाइप के क्वेश्चन में आपको वहाँ पे ऑन द स्पॉट सोचना पड़ेगा, गॉट दैट। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि जनरल पैटर्न में जो सम होता है वो हमेशा राइट होता है। सम राइट क्यों होता है, इसके पीछे लॉजिक क्या है? फॉर एग्जाम्पल इन्होंने क्या दिया है, देखो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि तीन ऑप्शन सही नहीं है, मतलब वन टू थ्री सही नहीं है। इसका मतलब क्या है कि या टू सही हो सकते हैं या वन सही हो सकता है, <clears throat> गॉट दैट। या तो इन दोनों जो तीन स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट सही हो सकते हैं या एक स्टेटमेंट सही हो सकता है। अब यहाँ पे देखो जो Bidi Bidi is a large refugee camp settlement in the north western Kenya. अब इसमें एक फैक्ट आया हुआ केन्या का, केन्या की जगह कोई और कंट्री हो सकती है, प्लस नॉर्थ वेस्टर्न की जगह साउथ वेस्टर्न हो सकता है, गॉट दैट। तो यहाँ पे कुछ है, डाउट है। यहाँ पे देखो some people, some people who have fled from the South Sudan civil war live in the Bidi Bidi. अब ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि अगर इनको एक बंदा, मतलब जो सम का, जो अगर तुम आ, सम को डी कोड करोगे, मतलब जो वर्ड को, सम का मतलब एक बंदा, अगर एक बंदा भी साउथ सूडान का कोई सिविल वॉर से अफेक्टेड बंदा अगर बीडी बाड़ी में इनको मिल गया, दैट मीन्स इनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को रॉन्ग करने के लिए मतलब यू नीड बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंस, मतलब समझ रहे हो तुम कि जो एक बंदा भी, मतलब ये कितना आ, आप UPSC के वो समझो, साइकोलॉजी समझो कि दे ऑलवेज प्ले सेफली, मतलब वो लोग कभी देखना कुछ स्टेटमेंट होते हैं उनको इतना एक्सट्रीम बना देते हैं कि वो डेफिनेटली गलत होंगे, कुछ स्टेटमेंट होते हैं बहुत लीनियंट बनाते हैं। This statement is like very lenient है, मतलब क्या बोल रहा है कि सम पीपल हुआ, मतलब एक बंदा भी अगर साउथ सूडान से बीडी बाड़ी कैंप में मिल गया तब गलत होगा, और एक इज ऑलवेज राइट, एक बंदा तो मिल जाएगा यार। अगर क्वेश्चन आए कि रोहिंग्या, मतलब मान लो ये क्वेश्चन आ जाता कि some people who have fled from Myanmar civil war live in the कोई एक अपना रेफ्यूजी कैंप हो, मान लो जे एंड के में हो या फिर किसी राजस्थान के किसी पार्ट में हो या पंजाब में हो, वहाँ पे मिल, भले ही ना हो, तुम लेके चलो कि नहीं होगा, लेकिन अगर एक बंदा भी कल भी मिल गया ना एग्जाम के बाद भी, तब भी गलत हो जाएगा। और जनरली ये जनरली बिलीव किया जाता है, ये लॉजिक है कि एक बंदा तो होगा भाई रेफ्यूजी कैंप है, तुम कोई मतलब दूसरा होता ना कि कोई मंदिर वंदिर किसी और चीज़ की बात करता तब पॉसिबिलिटी है कि नहीं हो, लेकिन रेफ्यूजी कैंप है और उसमें तुम्हारा कोई बंदा ना मिले, मतलब जो वॉर अफेक्टेड होता हो, this is least possibility. Possibility क्या है, ये हंड्रेड परसेंट गलत है कि एक बंदा तो होगा। तो ये दोनों स्टेटमेंट सेम बात कर रहे हैं कि some people who have fled from, ये यहाँ पे सोमालिया का बात कर रहे हैं और डबाब की पर, ये जो दोनों स्टेटमेंट है ये जेनरिक स्टेटमेंट है प्लस सम यूज्ड है। सम का मतलब अगर एक बंदा भी मिल गया तो आप माइंड में लेके चलो कि जहां पे भी सम आएगा वो दो सौ परसेंट राइट होगा।
पॉसिबिलिटी उस सम की राइट होने की ज़्यादा है। सम मतलब सम का हमेशा मतलब लेके चलो कि एक बंदा। गेटिंग that तो दो तीन निकल गया तुम्हारा सी आ गया। और ये सेम क्वेश्चन इस बार वाले अटेम्प्ट में मेरा जस्ट मतलब दस सेकंड में निकल गया था ऑनेस्टली because मेरे को एग्जैक्टली पहले ही पता था कि ये लोग सम में ऐसे प्ले करते हैं सम ऑलवेज राइट होता है जनरली अभी तक के UPSC पेपर में, और अगर तुम लॉजिकली सोचोगे तो सम राइट होता है। गॉट that तो इस क्वेश्चन में मेरे को ज़्यादा सोचना ही नहीं पड़ा कि ये बीडी बड़ा केन्या क्या है, कुछ भी आपको कुछ नहीं पता करना है। आपको पता चल गया कि ये लॉजिक ये जो पर्टिकुलर पैटर्न है वो फॉलो हुआ है। इन्फॉर्मेशन आपको चेंज मिलेगी, लेकिन जो कोर पैटर्न है वो सेम है। तो ये क्वेश्चन हो गया सेम क्वेश्चन यहाँ पे। ये भी 2022 का ही पेपर है। यहाँ पे देखो सेम ऑप्शन क्रिएट किया है इन्होंने। ऑल थ्री नहीं सही किया है, यहाँ पे भी ऑल थ्री नहीं सही किया था। और ये I think मेरे क्वेश्चन हाँ ये क्वेश्चन 82 है और ये 92 है मतलब उसमें आसपास में ही थे, ज़्यादा दूर नहीं थे। ठीक है, यहाँ पे देखो nano particles of some commercial products and nano particles of some metallic oxides दोनों में सम यूज्ड है। सम का मतलब एक, अगर एक मेटलिक ऑक्साइड्स का भी अगर नैनो पार्टिकल कहीं मैन्युफैक्चरिंग में यूज हो रहा हो कॉस्मेटिक्स में, तब भी सही होगा। और जनरली लेके चलो कि यार नैनो पार्टिकल्स है तो पॉसिबिलिटी है यूज होने की। गेटिंग that ये दोनों स्टेटमेंट सीधे निकल गए, दो तीन ऑप्शन में है। अब पहले मैं एक बार देख लो कि पहला एक्सट्रीम हो सकता हो। पहले मैं देखो other than those made by the humans nano particle do not exist in the nature extreme statement है मतलब अभी तक क्या निकला, ये तो बाईस के पेपर है। आप पीछे वाले में देखना एक सेकेंड, यहाँ पे देखो the palm oil is a raw material for some industries. एक बोल रहा है कि पाम ऑयल है और वो किसमें है, कुछ इंडस्ट्री में रॉ मटेरियल है, वो भी परफ्यूम्स और लिपस्टिक वाले में जहाँ पे ऑयल यूज़ होता है। गॉट that तो सम इज ऑलवेज राइट, ये प्लीज़ आप नोट डाउन कर लो। और जहाँ पे भी आपको सम दिखे, सम का मतलब एक, अगर एक इंडस्ट्री में भी यूज़ हो रहा हो तब भी ये सही होगा, और जनरली ये सही होता है। गॉट that तो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट सही है। ये दोनों यहाँ पे भी सम है, यहाँ पे भी सही है और पहला एक्सट्रीम है। तो आप पैटर्न फाइंड आउट कर रहे हो कि आपको क्या मिलेगा। ये जितने भी पैटर्न्स मैं डिस्कस कर रहा हूँ ना, जो भी हंड्रेड प्लस होंगे और भी होंगे तो मैं सब्सिक्वेंट वीडियोज़ में या फिर जो थर्ड पार्ट निकालूंगा, क्योंकि इस, आ, इसमें अभी मेरे को टाइम लगेगा, थर्ड पार्ट एक और पार्ट आएगा। तो उसके बाद भी अगर मेरे को कुछ लगा कि ये डेफिनेट चीज़ फॉलो हो रही है, इसमें लॉजिक है, तो मैं आपको जो मेरा TELEGRAM चैनल है उस पर डाल दूंगा। और एक और चीज़ है कि कुछ लोग बोल रहे थे कि TELEGRAM का जो लिंक है वो काम नहीं कर रहा। आप एक बार मेरी कम्युनिटी पोस्ट पे मैंने लिंक शेयर किया हुआ, वहाँ पे जाके देखो, वहाँ पे भी काम नहीं कर रहा है तो आप TELEGRAM पे जाके the Professor UPSC करके सर्च करो, आपको मोस्ट प्रोबेबली मिल जाएगा। गॉट that तो ये चीज़ हो गई। एक क्वेश्चन और आया था इस बार ई पी हंड्रेड वाला, इस बार 2022 के पेपर में ही आप उस, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को चेक करना। उसमें क्या बोला था उन्होंने कि सम इंडियन कंपनीज, ठीक है। एक क्वेश्चन सम वाला और कौन सा था, एक क्वेश्चन I think 2017 में आया था, जिन्होंने उसमें ऑप्शन दिए थे some species of turtles, some species of this one, some species of snakes. तो some is always right, got that. ये हो गया एक पैटर्न। उसके बाद चलो, हाँ, कुछ क्या करना है कि रीड the question properly, आपको क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ना है। क्वेश्चन को पढ़ने का मैं क्यों बोल रहा हूँ आप देखना, आ, एक पर्टिकुलर कीवर्ड होगा हर क्वेश्चन में, मतलब जो भी आप क्वेश्चन पढ़ोगे, देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, the term Levant, Levant I had no idea about Levant की लेवेंट क्या है, often heard in the news रफली करस्पॉन्डेंस। जैसे ये क्वेश्चन मिला मैंने यहाँ पे मार्क किया कि रफली करस्पॉन्डेंस मतलब कोई श्योरिटी नहीं है।
इतना आपको समझ आ गया, मतलब क्लैरिटी नहीं है। जैसे ऐसा होता ना कि भाई इंडिया का मैप क्लियर है कि इंडिया का मैप इतने किलोमीटर जो नॉर्थ है सदर्न है, उनका क्या लेटीट्यूड है, क्या लॉन्गिट्यूड है, एग्जैक्ट उस पर क्लैरिटी है। लेकिन ये जो पर्टिकुलर टर्म है ना लेवांट, उस पर कोई क्लैरिटी नहीं है। इतना आपको समझ आ गया। अब यहाँ पे देखो UPSC का फेवरेट टॉपिक है मेडिटेरियन सी। एक आगे और एक पर्टिकुलर पैटर्न आता है कि जहाँ पे दो सिमिलर ऑप्शन होते हैं ना, UPSC का क्वेश्चन वहीं से होता है, वो मैं आगे लिखा हुआ मैंने आपको, मैं कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाऊंगा। यहाँ पे देखो दो सिमिलर ऑप्शन है, तो I thought कि क्वेश्चन ए और डी में ही है, ये हो गया। तो इसमें क्या लगा, एक सिमिलर ऑप्शन वाला जो पैटर्न था वो लगा। सेकंड में क्या लगा, थीम लगी है कि भाई जो मेडिटेरियन है वो UPSC का फेवरेट टॉपिक है तो वहीं से दिया होगा। गॉट it. Third चीज़ क्या लगी, जो क्वेश्चन का कीवर्ड है वो लगा। तो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए you need CONSOLIDATION of all the TECHNIQUES, ताकि आपका क्वेश्चन इजीली निकल जाए। यहाँ पे देखो इन्होंने क्या बोला है कि रफली करस्पॉन्डेंस है, रफली मतलब वही है, श्योरिटी नहीं है। यहाँ पे देखो the entire coastal area, पहली चीज़ है एंटायर गलत होगा। एंटायर क्यों गलत होता है, एंटायर पे हमेशा श्योरिटी होती है। मान लो ये मेडिटेरियन है और ये एंटायर है, एंटायर है तो फिर श्योरिटी है ना कि भाई पूरे एंटायर एरिया है। मतलब आप मान लो कि ये पर्टिकुलर ऑप्शन क्या बोल रहा है कि जो मेडिटेरियन सी है उसका जो एंटायर कोस्टल एरिया वो होगा, तो एंटायर तो श्योरिटी की बात कर रहा है ना, मतलब रफली करस्पॉन्डेंस की कहीं बात नहीं कर रहा है कि ये रफली करस्पॉन्डेंस है। I hope you are understanding this point. अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, ईस्टर्न मेडिटेरियन, तो ईस्टर्न पार्ट में क्या बोल रहे हैं कि ईस्टर्न पार्ट है। अब ईस्टर्न में जो भी मतलब कंसेंसस के बेस्ड पे होगा या फिर कुछ लोग मानते होंगे कि लेवांट यहाँ का है वहाँ का है, तो वो उसके हिसाब से हो जाएगा। मतलब यहाँ पे श्योरिटी नहीं है कि ईस्टर्न पार्ट है, ईस्टर्न पार्ट में कितना होगा कितना नहीं होगा, there is no surety. यहाँ पे बोल रहा है एंटायर, गेटिंग that. तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल गया मेरा। और बहुत मतलब अगर तुम जनरली ऐसा क्वेश्चन होता है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे जो आपको बिल्कुल आइडिया नहीं होंगे, बट बिल्कुल काम माइंड से आपको सोचना है कि एक थीम है मेडिटेरियन प्लस ए और डी ऑप्शन है। जनरली UPSC A and D option में देती है। मैं ऑप्शन के बेसिस पे नहीं जाऊंगा because this is more of a illogical thing कि आप ऑप्शन के बेसिस पे जाओ। मैं आपको एक, एक, एक साइंटिफिक चीज़ बता रहा हूँ कि इस टाइप से क्वेश्चन निकलता है। गॉट that. तो ये क्वेश्चन हो गया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन्होंने क्या बोला कि which of the following is not the, तो this is the keyword. आप इस प्लीज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक को, इस पर्टिकुलर कीवर्ड को आप हाईलाइट कर लो एग्जाम में कि भाई इन्होंने नॉट पूछा है, फिर आप क्वेश्चन निकालो। यहाँ पे देखो, in India the use of carbofuran, methyl parathion, phorate and trifluvizop is viewed with apprehension. Apprehension मतलब उसका जो पर्टिकुलर ये चीज़ें हैं इनका इंपैक्ट नेगेटिव हो रहा होगा। गॉट that. Apprehension क्यों होता है कोई चीज़ को अप्रीहेंशन के साथ, जैसे क्रिप्टो मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज को अप्रीहेंशन के साथ क्यों देखा जा रहा है, क्योंकि जो बैंकिंग सेक्टर है उसको वो अफेक्ट कर रहा है। जो सेंट्रलाइजेशन अब आरबीआई वगैरह है, जो भी सेंट्रल एजेंसीज है, जो जो हमारे मॉनेटरी पॉलिसी है, जनरली जो मनी सर्कुलेशन वगैरह, उस पूरी जो करेंसी मार्केट है, जो पूरा मतलब एक मनी मार्केट को उसको अफेक्ट कर रहा है, तभी तो अप्रीहेंशन के साथ देख रहे हैं ना, क्योंकि वहाँ पे डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, यहाँ पे सेंट्रलाइज सिस्टम है, फिर एक पैसे का वो रहेगा ही नहीं जो अभी चल रहा है। तो आपको क्या समझ आया कि ये जो पर्टिकुलर वर्ड है उसका मतलब है मीनिंग नेगेटिव, मतलब ये पर्टिकुलर चीज़ों कुछ ना कुछ इन्वायरमेंटली अनसस्टेनेबल होगी। ठीक है, ये हो गया।
तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन जो टर्म है उसको हाईलाइट करना है। बाकी मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर रखे हैं कि क्या क्या होती है। यहाँ पे देखो पेस्टिसाइड पेस्टिसाइड हो सकता है नेगेटिव इंपैक्ट करता हूँ। गेटिंग that apprehension और पेस्टिसाइड दोनों चीज़ें कॉम्प्लीमेंट्री कर रही है। यहाँ पे देखो preservative in the processed food पहली बात एक चीज़ देखो जनरली UPSC के लिए प्रोसेस्ड फ़ूड इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है? फ़ूड राइपनिंग एजेंट UPSC के लिए काम करनी है। Cosmetics UPSC is don't worry मतलब वो बिल्कुल केयर ही नहीं करती उसके रिगार्डिंग कॉस्मेटिक्स में क्या चल रहा है कैंसर वेंसर में क्या चल रहा है, वो हमेशा ऐसी चीज़ पूछते हैं जो अब जनरली तुम देखो कि जो एग्जामिनर है वो हिंदू या एक्सप्लेन पढ़ता है। और जनरली आर्टिकल जो हिंदू में और एक्सप्लेन में आते हैं वो एग्रीकल्चर बायोडाइवर्सिटी इकोसिस्टम जो अपना मेरीन इकोसिस्टम उसके रिलेटेड आते हैं क्लाइमेट चेंज UPSC का भी तुम खुद सोचो कि तुम एग्जामिनर हो और तुम न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो तुम कॉस्मेटिक्स से ज़्यादा इंप्रेस्ड होगे या फिर जो एग्रीकल्चर में चीज़ें इंपैक्ट कर रही है उनसे? क्योंकि वो they are intellectuals मतलब वो सिक्सटीज़ के उसमें है अपने फिफ्टी सिक्सटीज़ में, और उनको ये चीज़, सब चीज़ें में बहुत इंटरेस्ट है कि एग्रीकल्चर है बायोडाइवर्सिटी उसके रिलेटेड क्या क्या चल रहा है। क्योंकि अपना कोई पेपर फैशन डिज़ाइन उसका तो है नहीं कि भाई कॉस्मेटिक्स में और उन सब में देखो, अपना पेपर है एग्रीकल्चर का बायोडाइवर्सिटी का, जो इन्वायरमेंट का पार्ट है उसका। गेटिंग that ये ऑलरेडी मैंने चीज़ें डिस्कस कर रखी है, आप जो पास्ट ईयर जो पास्ट में मैंने वीडियोस बनाए बट जस्ट इस पर्टिकुलर वर्ड के लिए मैंने इतना फोकस किया। यहाँ पे देखो why there is a great concern great concern मतलब बहुत ज़्यादा इशू है इस पर्टिकुलर थिंग के साथ, ठीक है? फिर आप यहाँ पे देखो they are they cause skin cancer उनको स्किन कैंसर अगर क्वेश्चन पूछना है ना कैंसर का तो वो कैंसर का पूछेंगे डिजीज़ में और पूछेंगे कैंसर की वैक्सीन है या नहीं है कैंसर कैसे होता है उस सेंस में। आपको ये भी पता होना चाहिए कि पर्टिकुलर क्वेश्चन अगर UPSC पूछेगा तो वो किस सेंस में पूछेगा, ठीक है? यहाँ पे देखो दे आर स्मॉल इनफ एक तो बोल रहा है कि स्मॉल इनफ यहाँ पे बोल रहा है great concern to be absorb by the crop plants in the irrigated field यहाँ पे कुछ नेगेटिव बात नहीं कर रहा है। गेटिंग that यहाँ पे देखो they are often found to be used as a food adulterant इतना इंपॉर्टेंट नहीं है UPSC के लिए मेरीन इकोसिस्टम बहुत बार हर साल दो तीन क्वेश्चन आते हैं मेरीन इकोसिस्टम से। इस बार भी जैसे यूएन कॉन्फ्रेंस हुई है I think high seize पे एक वो ट्रीटी साइन हुई है तो उसका उसका एक बार ही देख लेना। प्लस ये ऑलरेडी मैंने बता रखे हैं एक्सप्लेन कर रखे हैं बट यहाँ पे देखो ग्रेट कंसर्न मतलब नेगेटिव एक पर्टिकुलर कीवर्ड होगा। यहाँ पे देखो द एक्सपेरिमेंट विल विल मतलब फ्यूचर है। ठीक है? अब आप ऑप्शन में आओ, ये दोनों अपना काम कर चुके हैं मतलब पहले ही उनको लॉन्च कर दिया था और लीजा पाथ फाइंडर 2016 तक अपना काम कर लिया है। गेटिंग that सीधा क्वेश्चन निकल जाता है। अगर आपने विल देख लिया होता ना विल को यहाँ से टैली करते प्लस लीजा है लीजा है मतलब ऑप्शन यही है। They want to check your exact knowledge कि आपको पता है लीजा पाथ फाइंडर और इवोल्व लीजा में क्या डिफरेंस है। गेटिंग that क्योंकि ये दोनों लीजा पाथ फाइंडर और इवोल्व लीजा दोनों ग्रेविटेशनल वेव्स के रिगार्डिंग ही है। प्लस आपको नहीं पता, ये क्वेश्चन 2020 में मेरा ऐसे ही निकला था कि यहाँ पे देखते I was like कि हाँ फ्यूचर की चीज़ है। प्लस ये इतना थोड़ा यार, इतना याद नहीं रखते। अगर आपका इंटरेस्ट है तभी आप इन सब चीज़ों को रिटेन कर पाओगे। एंड I don't think कि मैं एक जेनरिक एस्पिरेंट से ये एज्यूम कर रहा हूँ कि उसको नहीं पता होगा। लेकिन उसको ये पता है कि ऑप्शन को कैसे अप्रोच करना है क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है तो वो विल को देख के यहाँ पे सोचेगा ये 2016 में अपना काम कर चुका है, ये दोनों ऑलरेडी लॉन्चड है, बात आई इवोल्ड इवोल्ड मतलब अभी इवॉल्व हो रहा है। इवॉल्व हो रहा है तभी तो वो फ्यूचर में लॉन्च होगा ना विल.
यहाँ से आपको रिलेट कर पा रहे हो दोनों चीज़ों को, तो this is how you need to approach a question, ठीक है। यहाँ पे देखो there is a possible consequences. UPSC हमेशा जो भी एनवायरनमेंट में चीज़ें हैं उनको नेगेटिव सेंस में पूछता है, नेगेटिव जो चीज़ें होती है उनको पूछता है। जैसे, अ, ट्रिक्लोचन, बिस्फिनॉल, ये सारे ऐसी चीज़ें, ग्रीन वॉशिंग है तुम्हारा, फिर ट्रिक, अ, ये माइक्रोबीट्स ले लो, फिर ये जो अभी ऊपर पेस्टिसाइड्स आए जो सारी एनवायरनमेंट को अनसस्टेनेबल या फिर एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से सही नहीं है, उन चीज़ों को पूछता है। यहाँ पे बोल रहा है कि consequences of heavy sand mining, तो जो heavy sand mining, sand mining हो रही है तो उसका कंसिक्वेंसेज नेगेटिव सेंस में पूछेगा, पॉजिटिव सेंस में तो ऐसा कुछ है ही नहीं सैंड माइनिंग का। आपको समझ आ रहा है ना क्वेश्चन का इंटेंट क्या है। यहाँ पे देखो तो इसका क्या होगा, जो चीज़ें यहाँ पे नेगेटिव चीज़ें ना उनको आपको हाईलाइट करना। पॉल्यूशन ऑफ ग्राउंड वाटर सही है, नेगेटिव है। Lowering of the water table, lower हो रही है, वो भी एक नेगेटिव इंपैक्ट है। But decreased salinity of the river, यहाँ पे देखो रिवर की अगर सैलिनिटी डिक्रीज हुई है तो उसका क्या इंपैक्ट है, ये तो एक तरीके से मतलब वो है, नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं है ना। नेगेटिव कब होगा, जब इंक्रीज होगी। अगर यहाँ पे दिया होता ना कि increase salinity of the river, तब इश्यू होता कि जो सैलिनाइजेशन है और अल्कलाइजेशन है वो बढ़ रहा है। आपको समझ आया ना, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में एक ही स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है वो यहाँ पे। और अगर आप इसको उल्टा करके देखते कि इंक्रीज सैलिनिटी है या नहीं है, तब आपको समझ आ जाता है कि ये पर्टिकुलर क्वेश्चन एग्जामिनर ने कहाँ प्ले किया है। गॉट that. तो यहाँ कंसिक्वेंसेस का मतलब नेगेटिव है, नेगेटिव है, और ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है, पॉजिटिव नहीं है बट ये नेगेटिव नहीं है, ठीक है। ये दोनों स्टेटमेंट नेगेटिव है तो आपका टू थ्री हो जाता है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आपको हमेशा क्वेश्चन से रिलेट करके देखना है। यहाँ बोल रहा है ग्लोबल, ठीक है, infrastructure facility, you don't know about that, but आप अगर मेरे वीडियोस देखें आपने पी वाई क्यूज़ के जितने भी मैंने अभी तक सॉल्व करवाए हैं, हमेशा वर्ड एसोसिएशन करो। ग्लोबल है तो आसियान ग्लोबल लेवल का बॉडी नहीं है, फिर आओ तुम ओईसीडी में, ओईसीडी ग्लोबल लेवल का बॉडी नहीं है, यूनाइटेड है ये ट्रेड बॉडी है, ठीक है, और इन्होंने बोला इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, तो ट्रेड बॉडी का काम इंफ्रास्ट्रक्चर के उसमें रिलेटेड नहीं होगा। फिर आप बी देखो, वर्ल्ड बैंक है, ग्लोबल है, अब आप इंफ्रास्ट्रक्चर पे जाओ, यहाँ पे देखो collaboration that facilitate the preparation and structuring of the complex infrastructure, मतलब बात वही कर रहा है ना, ग्लोबल बॉडी भी सेटिस्फाई कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी सेटिस्फाई कर रहा है, public private partnership to enable mobilisation of private sector and institutional investor capital, facility है तभी तो इनेबल करवा रही है। यहाँ पे देखो आप वर्ड एसोसिएशन करो क्वेश्चन और उसके ऑप्शन में आपको सब मिल जाएगा। ग्लोबल लिख रहा है, वर्ल्ड बैंक ग्लोबल, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी की बात कर रहे हैं, ये तुम्हारा इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा है, फैसिलिटी मतलब कुछ ना कुछ एक ऑप्शन दे रही है, इनेबल करवा रही है, ठीक है, तीनों चीज़ें मैच हो रही है, प्लस ये, अ, इंटरनेशनल लेवल की चीज़ नहीं है, ओईसीडी इंटरनेशनल लेवल का नहीं है, ये ट्रेड बॉडी है। See this is how you need to approach a question, got that. यहाँ पे आओ, हाँ फिर आता है apply the rule of word association. इसमें मैं आपको समझाऊंगा कि वर्ड एसोसिएशन कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पे देखो rapid financing instrument and rapid credit, एक तो आपको क्रेडिट दे रहा है, एक रैपिड दे रहा है। तो रैपिड कौन देता है, जो अगर तुमने वर्ल्ड बैंक का जनरली देखा है तो world bank rapid fund generally वो देता है कि जैसे लॉन्ग टर्म, जैसे मान लो कि कोई डेवलपमेंटल इनिशिएटिव उसमें देता है। अब अगर आपको थोड़ा सा पता हो कि रैपिड दिया है, ऊपर से श्रीलंका में क्राइसिस हुई है, और जनरली आईएमएफ का रोल क्या है बॉब क्राइसिस में, उसको हैंडल करना एंड उसमें जो भी स्ट्रक्चरिंग वगैरह है, उनकी जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है उसमें काम करता है। तो तुम थोड़ा सा रिलेट करते हैं कि आईएमएफ उनकी थीम है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मेरा ऐसे ही निकला था, I had no idea about the rapid credit financing instrument and rapid credit facility, but IMF theme है पहली चीज़। दूसरा चीज़ ये था कि थोड़ा आपको करंट में पता है कि यार श्रीलंका में चल रहा है इशू, किसमें, किसके रिलेटेड इशू चल रहा है, बॉब क्राइसिस चल रही है। तीसरा ये है कि ए और डी सी तो सीधा हट जाएगा, ये तो अपसेट स्टेटमेंट है। आप आते हैं वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ में, और जो क्रेडिट फैसिलिटी देता है और वो भी रैपिड क्रेडिट फैसिलिटी देता है बॉब क्राइसिस के टाइम में, वो आईएमएफ देता है। तो ये क्वेश्चन आपका ऐसे निकल जाता है, इजी क्वेश्चन था। यहाँ पे देखो गांडीकोटा कैन्यन, ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन कैसे निकला था। यहाँ पे जैसे गांडीकोटा कैन्यन देखते हो, कुछ ही किसी वर्ड का नाम देखते हो, जैसे आपको पूछा है कि मान लो आ, कोई रिवर का नाम या फिर कुछ भी पूछा हो, मान लो आ, जैसे आ, कुछ पावापुरी दिया हो या फिर ये दे दिया हो, धौली दे दिया हो मान लो, तो धौली के रिलेटेड जैसे सौली दे दिया हो, ऐसा कुछ नाम दे दिया हो, तो आपका माइंड उसी टाइम जाना चाहिए। जैसे गांडीकोटा इस क्वेश्चन को देखा तो I thought कि पापीकोंडा है, जैसे आपने पापीकोंडा सुना होगा, आपने नागार्जुन कोंडा सुना होगा जो बुद्धिस्ट साइट है। तो पहला मेरे को क्या आइडिया आया कि ये आंध्रा में है, ठीक है, साउथ इंडिया बोल रहा है, साउथ इंडिया में मतलब आंध्रा में, गेटिंग that, इतना मैं क्लियर हो गया। कावेरी और तुंगभद्रा मेरा उसी टाइम हट गया कि ये दोनों तो आंध्रा से जाती नहीं है भाई, गॉट that. तो this is how you need to make a word association कि जो गांडीकोटा है उसको ब्रेक करना, उसके सोचना है कि यार ये पहले मेरे को ये डिसाइड करना है कि कौन से स्टेट में। तुंगभद्रा और कावेरी आंध्रा से नहीं जाती, फिर मांजरा और कैनार, मांजरा भी आंध्रा से नहीं जाती, तेलंगाना से ऊपर से ही निकल जाती है, गॉट that. और ये जो पर्टिकुलर मैनार है, पेनार है, वो पीवाईक्यू में तीन चार बार पूछी हुई है, प्लस पेनार का अगर आपको थोड़ा बहुत बेसिन पता होता है, कर्नाटका से निकलते आंध्रा से निकल के अपना जो ये बे ऑफ बंगाल है वहाँ पे चली जाती है। तो ये पर्टिकुलर उसका ऐसा एक पैटर्न है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मेरा ऐसे निकल गया था, थोड़ा पीवाईक्यू ने हेल्प करी, थोड़ा तुम्हारा ये पापीकोंडा और नागार्जुन कोंडा इन्होंने हेल्प करा, थोड़ा साउथ इंडिया ने हेल्प करा, थोड़ा ऑप्शन एलिमिनेशन में हेल्प करा है, ठीक है। तुंगभद्रा और कावेरी उन्होंने दस बार पूछ रखा है, पेनार भी पूछ रखा है। तो this is how you need to approach a question. अगर आपको कुछ भी नहीं पता, आप ऐसे नहीं चलो कि गांडीकोटा कैन्यन तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, this is the first level. And जो एस्पिरेंट नए हैं ना, जिनको मतलब कुछ भी नहीं पता हो, या फिर बिल्कुल मतलब जो ऐसे होते हैं कि डिसिप्लिन लोग होते हैं जनरली कि भाई पता है तभी पता है, ऐसे वो नहीं लगाना। आपको अल्टीमेट क्या चाहिए, आपको मेंस की सीट चाहिए। कोई नहीं देखेगा कि आपने गांडीकोटा को कैसे सॉल्व किया है। And this is the smartest way to solve a question. आप कितने कंटेंट के पीछे भाग जाओ, मेरे को पिछली बार मैंने करंट अफेयर बहुत अच्छे से करके गया था, लेकिन तुम्हारा पोलार कोड भी उसमें नहीं था, प्रोबैट भी मैंने कहीं नहीं पढ़ा, गांडीकोटा भी नहीं पढ़ा, तुम्हारा ये रैपिड क्रेडिट फाइनेंसिंग ये कहीं इकोनॉमी में किसी ने कहीं मैंने नहीं देखा कवर करते हुए, मतलब बहुत सारी चीज़ें थी जो कवर अप नहीं थी, गेटिंग that. तो आपको लॉजिक से ही निकालनी पड़ेगी, ठीक है, ये हो गया। अब देखो greased lightning G L ten बोल रहे हैं। अब जब भी इंडिया जैसे इसरो नाम रखता है तो इसरो नाम क्या रखेगा, गगनयान, ऐसे नाम जो कंट्री के हैं, गगनयान, हाँ दो मतलब पर्टिकुलर उसी कंट्री की उसी लैंग्वेज, मतलब जैसे इंडिया में हिंदी के नाम रखते हैं, नाग, पृथ्वी, ठीक है, इस टाइप के नाम होंगे। जैसे आप यूएसए के देखना, USA proper English word use करता है। आप उनके देखना, जो इसराइल है, इसराइल अपनी हिब्रू है आई थिंक उनकी जो भी लैंग्वेज है वो यूज़ करता है। जापान अपनी लैंग्वेज में यूज़ करता है। चाइना चेंग फोर चेंग जी ऐसे कुछ यूज़ करता है नाम, ठीक है। नासा हो सकता हो, नासा एक प्रॉपर इंग्लिश नेम है। जापान है तो जापान ऐसे युआबूसा, मतलब अपने जो पर्टिकुलर कंट्री की लैंग्वेज होती है उसके बेसिस पे नाम रखेंगे। जापान को तुम सेफली हटा सकते हो, चाइना का होता चेंग फोर ऐसा कुछ होता, रीयूजेबल लॉन्च, इसरो होता तो तुम्हें पता होता, पहली चीज़ तुमने करंट पढ़ ली होगी। दूसरा इसरो जनरली अपना नाम, जनरली जो चीज़ों का नाम रखता है वो ऐसे हिंदी में नाम रखेगा, ठीक है। ये हो गया क्लियर। और प्लस इसरो का होता तो आपको पता होता, तो ये क्वेश्चन सिंपल ऐसे हो जाता। एक थर्ड वाला क्वेश्चन और है जिसमें उन्होंने थर्ड का पूछा है, तो थर्ड भी यूएसए का ही है। यहाँ पे बोल रहा है इंपोर्ट कवर, ये क्वेश्चन देखो, आपको वर्ड एसोसिएशन करना है कि इंपोर्ट कवर मतलब इंपोर्ट को कवर अप कर पा रहा है नहीं कर पा रहा है, मतलब इंपोर्ट के रिलेटेड चीज़ है। यहाँ पे देखो it is the ratio of value, यहाँ पे दो वर्ड है ना, एक तो इंपोर्ट है एक कवर है। यहाँ पे देखो it is the ratio of value of import to the GDP of a country. Ratio की बात नहीं कर रहा ना, कवर करने की बात कर रहे हैं। पहला हटा लो, it is the total value of import of a country in year, cover की बात कहीं नहीं कर रहा है, एक वर्ड को सेटिस्फाई कर रहा है दूसरे को नहीं कर रहा है। It is the ratio between the value of export and that of import, export की कहीं बात ही नहीं कर रहा है। यहाँ पे देखो it is the number of months, number of months क्या बोल रहा है, तुम कवर, किसी चीज़ को कवर कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। जैसे तुम सिलेबस को कितने कवर में, कि नंबर ऑफ मंथ में आप सिलेबस कवर कर पा रहे हो, फर्स्ट सिलेबस, गेटिंग that. तो दिस इज जो नंबर ऑफ मंथ्स है वो कवर अप करने की बात कर रहा है। तो आपका ये थर्ड, ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट निकल जाता। वैसे ही सिंपल था, बट मैं ये बोल रहा हूँ कि वर्ड एसोसिएशन से आप सीखो कि क्वेश्चन कैसे निकालना है। क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर, डाटाबेस, ये क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन मैंने पिछले साल करंट अफेयर में बहुत अच्छे से करके गया था, बट ये क्वेश्चन मैंने कहीं नहीं पढ़ा, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर। इस बार भी तुम देख लेना, तुम जितना भी करंट अफेयर पढ़ रहे हो मोस्ट प्रोबेबली है कि करंट अफेयर आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो अभी क्या करना है, ये विंग देखो, डाटाबेस, कमेटी और एजेंसी। डाटा ट्रैकर का क्या मतलब होता है, डाटाबेस, क्योंकि क्लाइमेट और एक्शन से तुम इतना कुछ इन्फर नहीं कर पाओगे जितना ट्रैकर से कर पाओगे। और ट्रैकर का मतलब क्या है, डाटाबेस ट्रैक कर रहा है कुछ किसी चीज़ को, गेटिंग that. और दूसरा ये एनजीओ है, coalition of research organisation. Generally UPSC NGO के रिलेटेड वो चीज़ें देती है, जैसे एनजीओ हो गया, कोलिशन हो गया, क्योंकि ये डाउन टू अर्थ के आर्टिकल है और ये डाउन टू अर्थ में है। मैंने अपने Telegram चैनल पे वो एक पर्टिकुलर क्लिप भी डाली थी कि UPSC कैसे चीज़ें मतलब वहाँ से उठा के यहाँ पे देता है। तो आपको एक पर्टिकुलर चीज़ समझ आई होगी कि ये लोग जनरली यहाँ से क्वेश्चन करेक्ट करके मतलब डाउन टू अर्थ से डायरेक्ट डिट्टो उठाते हैं क्वेश्चन, जिसमें जैसे ये अगर डाउन टू अर्थ ने आर्टिकल कवर अप किया हो तो वो लिखते हैं कि climate action tracker, climate action tracker करके ये कोलिशन है, ऐसे कुछ करके, मतलब वो एक सब्सटेंशिएट करते हैं उस पर्टिकुलर चीज़ को। गॉट that. तो ये क्वेश्चन हो गया ऐसे, बहुत ईजी क्वेश्चन था। फिर देखो ग्रीन वॉशिंग है, आपने अगर थोड़ा वॉशिंग के रिलेटेड आ रहा है तो मतलब आप दोनों वर्ड को तोड़ो, ग्रीन को भी तोड़ो प्लस वॉशिंग को ब्रेक करना है।
अब ग्रीन मतलब क्या, कुछ इन्वायरमेंट के रिलेटेड वॉशिंग आपको नहीं पता है, लेकिन यहाँ पे रिलेट करना है brain washing, sports washing, pink washing, सब आ रहे हैं माइंड में। उसमें क्या होता है, सब में मैनिपुलेशन होता है। आप अगर ऑप्शन पढ़ते हैं तो ये इजी ए निकल जाता है आपका कि यहाँ पे ग्रीन के रिलेटेड कुछ मैनिपुलेशन हो रहा है। यहाँ पे देखो सोशल कैपिटल है, कैपिटल मतलब कुछ असेट है सोसाइटी के रिलेटेड है। यहाँ पे देखो प्रोपोर्शन ऑफ लिटरेट, तो ये तो ह्यूमन कैपिटल हो जाएगी, सोशल कैपिटल नहीं होगी। Got that. The stock of its building, building and other infrastructure, ये तो इंफ्रास्ट्रक्चरल कैपिटल हो जाएगी, नॉट सोशल कैपिटल। यहाँ पे देखो size of population of the working, ये वर्किंग एज की जो पॉपुलेशन है वो जनरली ह्यूमन कैपिटल में आ सकती है, लेकिन सोसाइटी सोशल वर्ड कहीं अभी तक एक्सप्लेन नहीं किया गया। जैसे उधर ऊपर क्या था, इंपोर्ट कवर था, तो इंपोर्ट तो उन्होंने बहुत अच्छे से बता दिया था, कवर अप नहीं कर पाया था। यहाँ पे देखो the level of mutual trust एक चीज़ और हार्मनी, ये जो म्यूचुअल ट्रस्ट और हार्मनी है यही सोशल कैपिटल है in the society, getting that. तो अगर आप वर्ड एसोसिएशन से काम माइंड से करोगे तब भी क्वेश्चन आराम से निकल जाएगा, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद ये देखो सेम थर्ड वाला क्वेश्चन है, थर्ड वाला हो गया। उसमें देखो आप इंग्लिश, प्रॉपर इंग्लिश का नाम यूज़ किया गया है। उसमें यहाँ पे देखो, यहाँ पे उन्होंने साउथ कोरिया का दिया है, फिर उन्होंने इंडिजीनियस इंडिया का सिस्टम है, इंडिया का होता तो इंडिया जनरली अपना नाम रखता और तुम्हें पता होता अमेरिकन सिस्टम, इजराइल होता तो इजराइल का अपना नाम होता, तो उसके बेसिस पे तुम निकाल सकते। जापान होता तो जापान अपना नाम निकालता। तो प्रॉपर यूएसए प्रॉपर इंग्लिश में नाम रखता है। थर्ड हो गया तुम्हारा जीएल जो अभी टेन ऊपर देखा था, या कोई नासा का जैसे आर्टेमिस है इस बार, जैसे जेम्स वेब टेलीस्कोप है, जेम्स हबल टेलीस्कोप है, ये आ सकता है इस बार, पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो उसको आप देखना, तो उस टाइप से हो जाएगा वो क्वेश्चन। प्लस कभी कभी क्वेश्चन क्या होता है कि डबल क्वेश्चन भी टूटता है। जैसे आप देखना ये बॉल गार्ड है, जैसे आप ब्रह्मोस देखो, ठीक है, ब्रह्मोस में क्या है कि जनरली तुम एक चीज़ नोटिस करना कि जैसे ये रशिया और इंडिया का कोलाब्रेशन है, ब्रह्मोस, ब्रह्मपुत्र और इनकी जो मॉस्को रिवर है उस पर, ठीक है, उन दोनों का है। तो यहाँ पे देखो इन्होंने बॉलगार्ड टू बॉलगार्ड वन पूछा है, तो यहाँ पे ऑप्शन में आओ clonal propagation of crop plants हो सकता हो, developing genetically modified crop plants, यहाँ पे गोला करो, production of plant growth substances, ऐसा जनरली UPSC नहीं पूछती है। प्रोडक्शन ऑफ बायो फर्टिलाइजर, अगर बायो फर्टिलाइजर का फर्टिलाइजर का तुमने पीवाईक्यूज में देखा हो तो इससे रिलेटेड कुछ ऐसा टेक्नोलॉजी है नहीं, ठीक है। अब तुम आओ एक बार इसमें कि बॉल गार्ड है, तुमने अगर यहाँ पे देखा है ना कि ऑप्शन दिया हुआ कि डेवलपिंग जेनेटिकली मॉडिफाइड का, और UPSC जनरली जीएम क्रॉप के रिलेटेड एक आध क्वेश्चन देता है ऑल्टरनेटिव ईयर्स में। तुम यहाँ पे सोचो कि कॉटन में क्या इशू है, कॉटन में क्यों लाए कॉटन वो, तभी तुम जा सकते हो कि जो बॉल जो बॉलवॉर्म पेस्ट है उसके रेजिस्टेंस, उसको रेजिस्टेंस क्रिएट करने के लिए लाया बीटी कॉटन, मतलब पर्टिकुलरली क्या होता है पेस्ट अटैक से बचाने के लिए लाया ना, तो तभी आपका जाता है कि ये जो पर्टिकुलर बॉल वर्ड यूज हुआ ना वो बॉल वॉर्म का है, मतलब जैसे ब्रह्मपुत्र में पुत्र यूज थोड़ा हुआ है, मतलब जो ब्रह्मोस है उसमें ओनली इतना ही नाम यूज हुआ है ब्रह्मा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया उन्होंने, बॉल पर्टिकुलर वर्ड को यूज़ किया है, जो वॉर्म है उसको हटा दिया है और जो गार्ड माइट भी कंपनी के रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज़ होगी। तो ये क्वेश्चन आपका ऐसे निकल सकता था कि बॉल गार्ड है, बॉल वॉर्म जो पेस्ट है उसको उसके अटैक के बचाने के लिए इन्होंने पर्टिकुलर इस चीज़ को यूज़ किया, तो ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा। एस टू, अब यहाँ पे देखो S two is talked about in the news, talked about in the news मतलब उसकी पर्टिकुलर चीज़ की बहुत बात हो रही है, उस पर डिबेट हो रही होगी या फिर उसका डिस्कशन हो रहा होगा, मतलब ऐसा आपने अभी इन्फर किया है। Genes introduce in the genetically modified crops, जो प्लांट्स है उसमें देखो एस टू आपने नहीं देखा होगा, बार्नीज देखा होगा जो जी एम मस्टर्ड में है, आप सबके देखो जो जी एम कॉटन में जो भी जीन्स यूज हुए हैं, जी एम जो मस्टर्ड में यूज हुए हैं, तो आपको पता चलेगा ये नहीं है, ठीक है। Development of India's own navigation system, ये नाविक है, ठीक है। UPSC हमेशा दूसरे ऑप्शन पुटअप करती है। Radio collars for the wild life नहीं होगा क्योंकि ये जनरली ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछती, वाइल्ड लाइफ में वो डायरेक्ट स्पीसीज पूछेंगे, ऐसी चीज़ नहीं पूछेंगे। स्प्रेड ऑफ वायरल डिजीजेज, अब तुम यहाँ से लिंक करो कि ये 2021 का पेपर है और उस टाइम कोविड न्यूज़ में था, तभी तो इन्होंने पूछा ना कि talked about in the news. तो ये पर्टिकुलर जो वर्ड है ना, ये आपको बहुत बड़ा हिंट दे रहा है कि ये जो पर्टिकुलर चीज़ है उसकी न्यूज़ में बहुत बात हो रही है। न्यूज़ में क्यों बात होगी? कोविड था तभी तो बात होगी ना। गॉट that. तो ये क्वेश्चन आपका ऐसे निकल जाता। यहाँ पे एम स्ट्रिप्स है, यहाँ पे देखो एम मेंटेनेंस, टी आर का टाइगर रिजर्व, सीधा है, बट वर्ड एसोसिएशन करो आपका इजी क्वेश्चन निकल जाएगा। बाकी कहीं एम नहीं है इस पूरे। ये देखो नाविक, ये नाविक के सेम ऑप्शन घुसाया हुआ है ऐसे, ठीक है। सिक्योरिटी ऑफ नेशनल हाईवे, यहाँ पे कहीं एम टी आर आपको कहीं दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, नहीं है। ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाते हैं। यहाँ पे बोलो scheme for the sustainable structuring of stressed asset, मतलब एनपीए के रिलेटेड कुछ स्ट्रक्चर कर रहे होंगे, रीस्ट्रक्चर कर रहे होंगे, कुछ भी कर रहे होंगे, ठीक है। इकोलॉजिकल कॉस्ट कोई रिलेटेड ही नहीं है। फिर देखो it is a disinvestment plan, उससे कोई रिलेटेड नहीं है एनपीए का। It is an important provision in the IPC, अब ये है एनपीए के रिलेटेड प्रोविजन, लेकिन आईबीसी में ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे देखो इट इज एन स्कीम, यहाँ पे बोल रहा है ये भी स्कीम है, ठीक है। For the of the RBI for reworking, reworking का मतलब क्या है? स्ट्रक्चरिंग, ठीक है। The financial structure of a big corporate, जो भी बिग कॉर्पोरेट है, एंटिटीज फेसिंग जेन्युइन डिफिकल्टीज। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है, फाइनेंशियल स्ट्रक्चर मतलब जो स्ट्रेस्ड असेट है उसको रीस्ट्रक्चर करने के लिए प्लान लाया है। गेटिंग that ना, आपने कैसे हमने ये वर्ड एसोसिएशन के बेसिस पे क्वेश्चन निकाल रहे हैं। आपको समझना है जब भी आप UPSC के पीवाई को सॉल्व करो तो इस टाइप से सॉल्व करना है कि यार सब चीज़ें अंदर है, स्कीम है, यहाँ पे स्कीम बोला है, यहाँ पे बोला है कि सस्टेनेबल रीस्ट्रक्चरिंग कर रहे हैं, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं फाइनेंशियल रीस्ट्रक्चर कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं स्ट्रेस्ड असेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो जेन्युइन डिफिकल्टीज फेस कर रहे हैं फाइनेंशियल चीज़ों में उसको कर रहे हैं। तो this is how you can make a difficult question easier one. Got that. ये सेम ग्लोबल हमने डिस्कस कर लिया है। हाँ, ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन अगर UPSC चाहता तो इन्होंने पूछा है कि if you travel by road from Kohima to Kottayam, तो अगर पूछना होता तो ये नागालैंड से केरला भी पूछ सकते थे, लेकिन they want you to know about Kohima and Kottayam. अगर आपको कोट्टायम है तो थोड़ा आप रिलेट कर पाते हैं कि कोट्टायम कहाँ हो सकता है, तो केरला होगा या मतलब साउथ इंडियन नाम लग रहा है, साउथ इंडियन में थोड़ा मलयालमी नाम लग रहा है, ये मलयालम यूज वर्ड उसका लैंग्वेज का। तो आप एक बार क्या करना है, केरला, आंध्रा, तेलंगाना, आंध्रा और तेलंगाना दोनों को साथ देख लेना, तमिलनाडु, इन तीनों के जो भी मतलब नाम होते हैं, जैसे कुछ तुथुगुड़ी है या फिर कुछ ऐसे मतलब तमिलनाडु में नाम होते हैं, कुछ केरला में नाम होते हैं, कुछ जो एपी में नाम होते हैं। उनको एक बार जैसे मेरा वो क्वेश्चन निकल गया था, जैसे एरागुड़ी वाला आया था इस बार, कि जो अशोक की इंस्क्रिप्शन है एरागुड़ी एरागुड़ी थोड़ा साउंड कर रहा है आंध्रा का तो I thought कि हाँ ये आंध्रा ही होगा, और वो आंध्रा का क्वेश्चन निकल गया। गॉट that तो this is how you need to make word association जो कोहिमा वाला क्वेश्चन है कोटायम मतलब केरला का है, बस यही करना है आपको, बाकी तो आप निकाल लोगे। ठीक है, यहाँ पे बोला रिकग्निशन ऑफ़ प्रायर लर्निंग जो पहले आपने प्रायर लर्निंग कर ली, उसको रिकॉग्नाइज करेंगे, ये स्कीम है। ठीक है, ये दोनों ऑप्शन आप पढ़ना बहुत फालतू की बात कर रहा है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे बोला है कि certifying the skills acquired by the train is under जब तुम मतलब कोई बंदे ने अगर एडमिशन किया है मतलब मान लो इस पर्टिकुलर स्कीम में उसने एडमिशन लिया है, उसके बाद में उसने स्किल जो प्राप्त करी है, जो स्किल उसने सीखी है, उसको सर्टिफाई कर रहे हो। तो ये प्रायर लर्निंग का कहीं कंसेप्ट नहीं बात कर रहे हैं ना। यहाँ पे तो क्या कर रहा है? पोस्ट की बात कर रहे हैं नॉट प्रायर की बात कर रहा है। इस डी ऑप्शन को आप अच्छे से पढ़ो। क्या बोल रहा है? Certifying the skills acquired by मतलब ऑलरेडी जब वो बंदा किसी सेंटर पे गया, उसने स्किल एक्वायर्ड करी है, उसको तुम रिकॉग्नाइज कर रहे हो। यहाँ पे बोलो सर्टिफाइंग यहाँ पे देखो certifying the skills acquired by the construction worker through traditional channels मतलब जो आपने ट्रेडिशनली अगर कोई ठेकेदार हो, उसको अच्छा कुछ आर्किटेक्चर का काम आता हो तो उसको आप सर्टिफाई कर दोगे कि हाँ भाई इस बंदे को काम आता है, इस बंदे को ये स्किल आती है। गेटिंग that तो this is how you need to make a word association यहाँ पे बोला है इंड आर्क यहाँ पे देखो, वो वही क्वेश्चन था बॉल गार्ड वाला। आपको वर्ड एसोसिएशन पता होना चाहिए कि वर्ड एसोसिएशन होता कैसे है। जैसे किसी किसी में ब्रह्मोस में क्या हुआ हाफ़ ऑफ़ वर्ड यूज़ किया गया है, ठीक है? <clears throat> यहाँ पे देखो इंडिया आर्क मतलब एक तो इंडिया है और दूसरा आर्कटिक है। इतना आपको समझ आ गया, आर्कटिक का बोल रहा है, अंटार्कटिका का बोलता तो ए एन टी ऐसा कुछ यूज़ करता, ठीक है। यहाँ पे देखो कहीं पे भी आपको इंडिया आर्क का एक ही लगेगा, ये India's under water observatory scientifically study the Arctic region. India बोल रहा है इंडिया, तुम्हारा इंडिया से लिंक करो इंडिया, तुम्हारा आर्कटिक से लिंक करो Arctic. This is how you can make the toughest question more easyable और मोर सिंपल। आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट वर्ड एसोसिएशन के बेसिस पे क्वेश्चन निकालना है। ये हमने अभी इस टू डिस्कस करा। यहाँ पे देखो ये बोल रहा है वाटर क्रेडिट, मतलब वाटर के रिलेटेड कुछ क्रेडिट की बात कर रहे हैं, गेटिंग that. यहाँ पे देखो माइक्रो फाइनेंस टूल, और यहाँ पे देखो कि जो डिपेंडिंग ऑफ सब्सिडी है उसको रिड्यूस करना है। दोनों सेम बात कर रहे हैं ऑप्शन की, दोनों सही है। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन बात कर रहा है, ऑर्गेनाइजेशन को आप सेफ लेट आओ, ये दोनों लीनियर स्टेटमेंट है, हो जाता है आपका क्वेश्चन। ब्लू कार्बन है तो कार्बन तो आपको कुछ, आप कार्बन को डिकोड नहीं कर सकते, ब्लू को कर सकते हो। ब्लू मतलब कुछ जैसे पानी वाला, जैसे आपने सुना होगा कि आकाश जो है अपना स्काई वो ब्लू है क्योंकि उसमें, या फिर अर्थ जो अपना प्लेनेट है वो ब्लू है क्योंकि उसमें पानी है, गेटिंग that. तो यहाँ पे देखो ओशन, जो कोस्टल इकोसिस्टम है और ओशन है, ये हिंदू में आर्टिकल कवर था तभी इन्होंने पुटअप किया और ईजी क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चन को आपको गलत नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे you need to understand the concept of single and multiple fact. जो लोग भी पूछ रहे हैं कि सिंगल फैक्ट क्या है, मल्टीपल फैक्ट क्या है, आपको इस पर्टिकुलर चीज़ को एक दो बारी और देखना है ताकि आपको एग्जैक्टली समझ आ जाए कि सिंगल और मल्टीपल फैक्ट क्या है। Single fact are generally wrong, वो हमेशा रॉन्ग होंगे क्योंकि उनको स्वैप करना ईजी है। Multiple fact are generally right क्योंकि उनको चेंज करना थोड़ा डिफिकल्ट है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन्होंने दिया है पी एम टू पॉइंट फाइव का मीन जो एनुअली है और डे का, तो डबल जहाँ पे फैक्ट होंगे ना, डबल चीज़ों की बात करिए, डबल या ट्रिपल जनरली सही होगी, आइदर वो स्वैप्ड होगी नहीं तो वो जनरली सही होगी। यहाँ पे देखो पी एम टेन ये सिंगल फैक्ट है, can penetrate the lung puncture, lung barrier and enter the blood stream. तो यहाँ पे क्या करना है, जब भी आप पी एम टू पॉइंट फाइव का आपने क्वेश्चन देखा ना, ऑन द स्पॉट आपको आना है कि यार ये पी एम टेन की जगह पी एम टू पॉइंट फाइव हो सकता है। जो जैसे आपको डब्ल्यू पी आई और सी पी आई का क्वेश्चन आया, मान लो कि जहाँ पे डब्ल्यू पी आई लिखा है ना, आप एक बार सोचो कि यार यहाँ पे सी पी आई हो सकता हूँ। अगर जैसे उन्होंने क्वेश्चन जी एस एल वी और पी एस एल वी दिया है, आगे ये क्वेश्चन आएंगे मैं डिस्कस करूंगा। अगर जी एस एल वी बोल रहा है कि जी एस एल वी ऐसा सैटेलाइट है, वो है, ये काम करता है, तो उसमें आप पर्टिकुलरली पी एस एल वी को पुट करके देखो, आपको समझ आ जाएगा। तो ये जो पर्टिकुलर फैक्ट है ना, ये सिंगल फैक्ट है और सिंगल फैक्ट हमेशा गलत होंगे। तो ये क्वेश्चन मेरा ऐसे निकल गया था, ये पी एम टेन गलत हो गया। अब तुम आओ, या एक आएगा या फोर आएगा, मतलब या सॉरी एक तो ऑटोमेटिकली सही हो गया, हाँ जैसे आपने एक तो ऑटोमेटिकली सही हो गया, अब टू या फोर आएगा। फोर में देखो excessive ozone in the air can trigger, possibility बोल रहे हैं, और ऑब्वियसली अगर ओजोन एयर में हुई तो अस्थमेटिक जो भी बंदे हैं उनको अस्थमा ट्रिगर हो सकता है। This is the lenient statement, getting that. तो फोर के आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, लेकिन आप एक बार टू को टैली कर लो। In a year the highest level of ozone pollution occur during the period of inclement weather. क्या पता इंक्लीमेंट वेदर के ये भी एक फैक्ट है, वर्ड का वर्ड बेसिस पे सिंगल फैक्ट है, क्या पता इंक्लीमेंट वेदर ना हो, कुछ और टाइप का वेदर हो, गेटिंग that. तो this is how you need to identify जो सिंगल फैक्ट है, मल्टी फैक्ट, आपको समझ आ जाएगा। यहाँ पे देखो टी बोर्ड स्टैचुरी, ये डिस्क्रिप्टिव है स्टेटमेंट कि भाई स्टेचुरी बॉडी है या नॉन स्टेचुरी बॉडी है या कमीशन वगैरह को भी। यहाँ पे देखो ये, अ, मिनिस्ट्रीज हमेशा गलत होती है, बट मिनिस्ट्रीज भी फैक्चुअल होते हैं। ये वर्ड का सिंगल फैक्ट है, गेटिंग that. मतलब फैक्ट, जो भी फैक्चुअल स्टेटमेंट होता है ना, आइदर वो डाटा के बेसिस पे होंगे या वर्ड्स के बेसिस पे होंगे। तो ये एक वर्ड वाला फैक्ट है। यहाँ पे देखो headquarter is located in the Bengaluru. Bengaluru को आप सोचो कि यार बेंगलुरु में किसी और का तो नहीं है, तो आपका माइंड जाएगा कॉफी बोर्ड है यार बेंगलुरु में। तो अब क्या करना है, आपको कॉफी बोर्ड भी देखना है एक बारी, but at the same time आपको उस एग्जाम में जैसे यहाँ पे क्या था, जैसे आप P M two point five देखो, अ, टेन देखो, तो आप सोचो कि यार P M two point five तो कहीं नहीं है। तो यहाँ पे देखो ये टी बोर्ड की बात कर रहे हैं ना, तो आप एक बार कॉफी बोर्ड को रिलेट करके देखो, जो टॉपिक बोर्ड है तुम्हारा और भी कोई रबड़ बोर्ड वगैरह, उनका हेडक्वार्टर देखो, और ये हेडक्वार्टर कॉफी बोर्ड का है, गेटिंग that. और ये सिंगल फैक्ट है, सिंगल फैक्ट हमेशा गलत होंगे, डबल फैक्ट गलत नहीं होगा। <coughs> आप UPSC के पीवाईक्यूज में देख लेना, you will get to know that कि जो मल्टी फैक्ट होता है वो हमेशा सही होता है। आपको I hope आपको समझ आ रहा होगा कि ये सिंगल फैक्ट है, ये सिंगल फैक्ट है, ये मल्टीपल फैक्ट है और ये डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट है। तो हर स्टेटमेंट को आपको निकालना आना चाहिए। यहाँ पे देखो ये सिंगल फैक्ट है कि केन्या की जगह कोई और कंट्री हो सकता है, नॉर्थ वेस्ट का क्या पता साउथ हो सकता है। यहाँ पे एक्चुअली सूडान है, उन्होंने कंट्री चेंज कर दी है, गेटिंग that. लेकिन दूसरे स्टेटमेंट में उन्होंने क्या बोला कि some people who have fled from South Sudan. तो यहाँ पे भले कोई भी कंट्री करते हैं ना, एक बंदा की पॉसिबिलिटी हमेशा रहती है, ठीक है। ये हो गया। यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिंगल फैक्ट क्या है, ये पर्टिकुलर यूनिसेफ की जो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी है वो मदर लैंग्वेज है बाय यूनिसेफ। अब यूनिसेफ को हाईलाइट करके फिर सोचो, जैसे पी एम टेन को हाईलाइट करके सोचो कि यार पी एम टेन की जगह टू पॉइंट फाइव छोटा होता है, वही लंग बैरियर में, अ, एंट-, अ, पेनिट्रेट करेगा ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यूनिसेफ है, तो आप माइंड लगाओ कि यूनिसेफ किसका है पहले, मतलब ये पर्टिकुलर चीज़ है क्या, तो आपको लगता है कि ये बच्चों के रिलेटेड है, चिल्ड्रन के रिलेटेड, तो उसका क्या मतलब है लैंग्वेज के रिलेटेड काम करना, तब आपको माइंड में जाता है कि ये तो यूनेस्को काम करता है, यूनेस्को है, गेटिंग that. ये सिंगल फैक्ट है।
फिर आओ, ये सिंगल फैक्ट है कि जो पाम ऑयल है वो नेटिव है। ये देखो दो तरह के फैक्ट होते हैं, एक तो वर्ड के बेसिस पे फैक्ट होगा जैसे ये है, एक होगा डेटा जैसे पिचहत्तर को पचानवे कर दिया ऐसा, जब आएगा तो मैं आपको बताऊँगा। तो ये सिंगल फैक्ट है, सीधा निकालो आप एक को, एक हट गया, एक हट गया, एक हट गया, आपका आंसर आ जाता। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या बोल रहा है, मोरिंगा जो डम स्ट्रिक ट्री है is a leguminous evergreen tree, क्या पता कोई डेसिडियस ट्री हो, तो ये सिंगल फैक्ट है। Tamarind tree is endemic to South Asia, क्या पता साउथ एशिया का एंडेमिक ना हो, मतलब किसी और पर्टिकुलर चीज़ का एंडेमिक हो, और ये दोनों फैक्ट है और दोनों गलत है। तो this is how you need to identify this particular question. इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में ये भी लगेगा, पाँच स्टेटमेंट में तो तीन वाला भी ऑप्शन लगेगा, आपने वन एंड टू हटा दिया तो वन भी हट गया, सीधा आ जाता। कोई नॉलेज नहीं चाहिए आपको कि मोरिंगा ट्री कहाँ पाया जाता है, टेमरिड कहाँ पाया जाता है, आपको जस्ट ये पता है कि फैक्चुअल स्टेटमेंट कैसे निकालते हैं और वो अपना जो, आ, जो डबल फैक्चुअल है वो कैसे निकालते हैं। यहाँ पे देखना, in India most of the tamarind, कोई एक्सट्रीम बात नहीं की, is collected as a minor forest produce हो सकती हो। India export the tamarind and seeds of the moringa, export कर सकता है भाई, इतना बड़ा एग्रीकल्चर इकोनॉमी है तो कर सकता है। Seeds of the moringa tree can be used in the production of biofuels, generally है सीड्स होते हैं यूज, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट लीनियंट है, पहला और दूसरा फैक्चुअल है, हो गया। यहाँ पे देखो, ये हमने अभी डिस्कस कर लिया था, एक सेकंड, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे डेटा है, ऑर्गेनाइजेशन हमेशा एक तरीके से मतलब फैक्चुअल स्टेटमेंट है, सीधा गलत हो जाता। और यहाँ पे बोल रहा है कि रिकॉग्नाइज्ड हैदराबाद, तो हैदराबाद यहाँ पे ये हैदराबाद को बोल रहा हूँ, ठीक है। आपको क्या समझ आया कि जो मल्टी फैक्चुअल होता है, सिंगल फैक्चुअल होता है, उसको कैसे निकालना है। प्लस अगर इस क्वेश्चन को गूगल करते कि हैदराबाद में भाई क्या सीन है ट्रीज व्रीज का, तो आपको पता चलता कि हैदराबाद में जो ट्रीज ग्रो की है वो मियावाकी सॉल्यूशन को यूज़ करके की है। गॉट that, ठीक है। ये हो गया, ये ए न्यू वर्ल्ड, ये सिंगल फैक्ट है, ये मल्टी फैक्ट है। कराटे, इनको सबको चेंज करना बहुत हार्ड पड़ेगा UPSC के लिए, UPSC जनरली नहीं करती, ठीक है। ए सिंग, ये यहाँ पे उन्होंने ये चेंज कर दिया, ए न्यू वर्ल्ड जो है वो गलत है। Got that, I hope you आप समझ गए होंगे कि जो सिंगल फैक्ट है और मल्टी फैक्ट क्या है वो क्या है। यहाँ पे देखो, this is the most beautiful question जहाँ पे आपको एग्जैक्ट समझ आएगा कि डबल फैक्ट और जो सिंगल फैक्ट है वो क्या है। यहाँ पे देखो, PVTGs reside in the eighteen states and one UT, ये स्पेसिफिक फैक्ट है। स्पेसिफिक मतलब डबल या ट्रिपल, वो हमेशा सही होगा। यहाँ पे देखो ये क्या है, ये स्टेटमेंट का आपको स्टेटमेंट का नेचर पता होना चाहिए कि ये स्टेटमेंट है डिस्क्रिप्टिव, कि पीवीटीजीज है क्या, उसका डिस्क्रिप्शन दे रहा है कि भाई जो भी क्राइटेरिया वगैरह उसका दे रहा है। ये क्या बोल रहा है, 95, ये सिंगल फैक्ट है। और ये इस बार फैक्ट किसमें, डेटा में, नॉट मिनिस्ट्रीज या ऑर्गेनाइजेशन में। ये इरुला एंड कॉन्डी दोनों हैं, दो चीज़ें हैं, स्पेसिफिक फैक्ट है। आपको हाईलाइट करो, अभी से ट्राई करो, जब भी पेपर आप पीवाई यूज़ करो मेक श्योर कि आप इस नोटिस पे क्वेश्चन को देखो। पहला आपका सही हो जाता, दूसरा सही हो जाता, तीसरा सिंगल फैक्ट है और चौथा निकल जाता। This is the most beautiful question जो आपको समझाएगा कि मल्टी फैक्ट और सिंगल फैक्ट में क्या डिफरेंस है और कैसे निकालना है, ठीक है। यहाँ पे देखो, इसमें क्या है कि option containing two similar options where generally one option among two is correct. जैसे <clears throat> हमने ये क्वेश्चन देखा, पहले इसको देख लेते, लेवांट वाला ऊपर देखा, यहाँ पे भी मेडिटेरियन है, यहाँ पे भी मेडिटेरियन है। UPSC wants you to focus on, जैसे क्या होता है कि हम लोग जनरली पढ़ लेते हैं, किसी के बैक ऑफ द माइंड हो कि यार लेवांट है तो मेडिटेरियन में, लेकिन UPSC आपको चाहते हैं कि भाई मेडिटेरियन में कहाँ है, तो मैं ये पता होना चाहिए। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये रामानुज वाला क्वेश्चन था, यहाँ पे उन्होंने दिया कि मेडिटेशन और डिवोशन, मतलब बोल रहा है साल्वेशन की बात कि साल्वेशन किससे प्राप्त होगा, मेडिटेशन होगा, डिवोशन होगा, मतलब क्वेश्चन यही है, मतलब जो आंसर है वो इसी में से। इसका मैं अच्छे अच्छा पैटर्न बताऊंगा आगे, जब ये क्वेश्चन दोबारा हम लोग दूसरे पैटर्न में डिस्कस करेंगे। ये हो गया। अब देखो, आपको एक ब्रॉड अवेयरनेस होनी चाहिए एग्जाम देते टाइम कि UPSC ने पर्टिकुलर क्वेश्चन क्यों पूछा है, why UPSC is asking this particular question. ये जैसे देखो डीएनए बारकोडिंग, बारकोडिंग मतलब यहाँ पे वर्ड को तोड़ा आपने, बारकोडिंग मतलब कुछ स्कैनर वगैरह ऐसा कुछ होगा, बारकोड होता होगा, ठीक है। यहाँ पे बोलो assess the age of the plants और एनिमल, येट हो सकता हो कुछ लोग यहाँ पे मेरे काफ़ी दोस्त हैं जो डीएनए को यहाँ पे एज के असेसमेंट करके गलत करके आए, लेकिन आप सोचो कि बारकोड दिया है और जनरली जो इंडिया चीज़ें एक्सपोर्ट करता है तो उसमें जो भी प्रोसेस्ड फूड है वो एक्सपोर्ट करता है यूरोपियन कंट्रीज में, तो इशू हो सकता है, ये एक रेगुलेटरी टूल हो सकता है डीएनए बारकोडिंग कि चेक करने के लिए, गेटिंग that, कि जो अनडिजायरेबल एनिमल्स और जो प्लांट है वो कितने हैं, क्योंकि ये चीज़ें कंटेम्प्रेरी है, अभी चल रही है। मतलब बहुत सारे तुमने देखे होंगे कि जो एक्सपोर्ट हम लोग ईयू में करते हैं वो रिजेक्ट हो जाता है जस्ट बेसिस ऑन कि जो अनडिजायरेबल प्लांट्स और एनिमल्स के जो प्रोडक्ट है उसकी बेसिस पे। तो तुम माइंड में लगाओ कि ये एक रेगुलेटरी टूल हो सकता हो, तभी क्वेश्चन दिया है। प्लांट की एज और एनिमल की एज के लिए इतना कंसर्न नहीं होगा UPSC अभी के टाइम में, क्योंकि जनरली UPSC हर क्वेश्चन को करंट से लिंक अप कर रही है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन ऐसे निकल जाता है, एक हट जाता, एक हट जाता, अब आप में तीन में तो ऑटोमेटिक सही हो गया, अब आप दो में देख लो, दो अगर आपका आता है तब हो जाता क्वेश्चन। यहाँ पे देखो in medieval India the फणम, अब कुछ लोग इस पर कमेंट्स कर रहे थे कि ये तो मतलब बहुत एब्सर्ट है जो आप बता रहे हो। आप एक बार ही सोचो, आप खुद लॉजिक लगाओ कि मिडिवल इंडिया में क्लोथ्स क्यों इंपॉर्टेंट होंगे। अभी जैसे आपकी डायनेस्टी है, आपकी डायनेस्टी में क्लोथ्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे या वेपन हो सकते हो, ठीक है, या कॉइन्स इंपॉर्टेंट होंगे या ऑर्नामेंट होंगे या वेपन होंगे। आप सोचो, अगर UPSC ने क्वेश्चन दिया है ना, मैंने क्या बोला, meta awareness, logic behind the question क्यों पूछा है। कॉइन्स का ऑलरेडी इन्होंने मेंस में क्वेश्चन पूछ रखा है, प्लस कॉइन का जो कुल्य वापा और द्रोणा वापा वाला क्वेश्चन है उसमें आई थिंक थर्ड ऑप्शन में कॉइन्स बोल रखा है कि coins of different monetary values, getting that. तो अब आप एक चीज़ मेरे को बताओ कि इन पर्टिकुलर इन सब चीज़ों का कभी आपने नोमेनक्लेचर सुना है? जैसे फणम है, कॉइन्स का तो आपने सुना है, दीनार कॉइन्स है, फणम कॉइन्स है और गडूड़ा टाइप के कॉइन्स है जो आई थिंक जो गुप्ता डायनेस्टी के जो किंग थे उन्होंने निकाले थे। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या हो रही है कि फणम है, ठीक है, अब क्लोथिंग का नाम नहीं सुना है ना ऑर्नामेंट का आपने कभी ऐसा सुना है जनरली? मतलब वो बता रहे हैं कि भाई ऑर्नामेंट जब बरियल होता था उस टाइम ऑर्नामेंट यूज़ होते थे, नहीं होते थे। मतलब जनरली तुमने हड़प्पा में देखा कि वो लोग जो ऑर्नामेंट थे उनको यूज़ करते थे। या वेपन में कभी आपने डिफरेंट डिफरेंट नाम सुने हैं वेपन के? नहीं सुने, गेटिंग that. तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता है और मेरा ये क्वेश्चन ऐसे ही निकला था बाईस वाले अटेम्प्ट में, इस बार वाले, कि <clears throat> कॉइन्स है, coins of different monetary values हो जाता है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, गेटिंग that.
ये हो गया। हाँ ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इन्होंने बोला है कि among the following which which one of the following ये जो कंट्रीज है largest exporter of the rice in the world last five year में। <clears throat> वियतनाम और म्यांमार छोटे कंट्री सीधा हटा सकते हो, और चाइना का UPSC क्यों पूछेगा? भाई इंडिया है तभी तो पूछेगा। अगर तुम सी और डी को कैपेबली हटा सकते हो तो इंडिया चाइना का क्वेश्चन क्यों पूछेगा? चाइना तो हर चीज़ में जनरली आगे इंडिया से। जनरली UPSC नहीं पूछता ना, कुछ इंडिया ने कमाल किया होगा तभी पूछेगा। गेटिंग that तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता। यहाँ पे बोला है कि why this plant is mention in the news. अब आप एक चीज़ देखो, प्रॉस्पेरस जूलीफेरा है, you don't know about that plant, but UPSC आपके बैक ऑफ द माइंड में इतना है कि UPSC जनरली नेगेटिव चीज़ें पूछती है, मतलब नेगेटिव मतलब जो एनवायरनमेंट को अफेक्ट कर रही है, ट्रिक्लोचन है, बिस्फेनॉल है, ऐसी चीज़ों को। यहाँ पे आओ, none of the above generally नहीं होता अगर एग्जामिनर ने क्वेश्चन बनाया। Its extract is used in the synthesis of pesticides. Pesticide में जनरली तुमने ऐसा कुछ देखा नहीं है कि प्लांट है <clears throat> और वो ज़्यादा न्यूज़ में रह रहा हो, मतलब पेस्टिसाइड खुद न्यूज़ में रहेगा लेकिन प्लांट, उस प्लांट का जो एक्सट्रैक्ट है वो न्यूज़ में इतना नहीं रहेगा। गेटिंग that ये हट गया। यहाँ पे देखो, it tends to reduce the biodiversity, मतलब ये इन्वेजिव स्पीसीज है तभी UPSC ने पूछा है। जो प्लांट इन्वेजिव प्लांट्स है कुछ इश्यू कर रहा है और जनरली ये नेगेटिव है क्योंकि इन्वायरमेंट की जो इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर रहा है, इसलिए क्वेश्चन पूछा होगा। Its extract is widely used in the cosmetics. UPSC को कोई फर्क नहीं पड़ता कॉस्मेटिक्स में क्या है। गेटिंग that तो ये क्वेश्चन ऐसे सी-, सीधा निकल जाता कि इन्होंने पूछा है, तो आपको मेटा अवेयरनेस होनी चाहिए पर्टिकुलर क्वेश्चन की क्या पूछ रहा है, ठीक है। हाँ, कुछ क्वेश्चन होते हैं जिसमें अ-, अगर जो, अ, सेवेंटी थीम्स वाला मैंने वीडियो बनाया हुआ वो प्लीज़ आप एक बारी, अ, जो भी थीम्स हैं उनको नोट डाउन कर लो, उनको रट लो एटलीस्ट। अगर उन थीम्स के रिलेटेड कुछ भी ऑप्शन में तो गो थ्रू करो, ठीक है। बायोरॉक है, यहाँ पे एक में ही दे रखा है कोरल रीफ, कुछ ज़्यादा सोचो ही मत। अगर ऑप्शन कहीं हो रहा हो, जैसे अकबर का ये क्वेश्चन मेरा ऐसा ही निकला था Yoga Vasistha, I had no idea about Yoga Vasistha कहाँ है, लेकिन तुम इतना दिमाग लगाओ कि Akbar was the progressive ruler, inclusive भी थे, सेक्युलर भी थे, उन्होंने अपने टाइम में जो भी डिफरेंट डिफरेंट सेक्ट्स के लोग थे उनको उनकी सभाएँ वगैरह करवाई, <clears throat> ठीक है। फिर जैसे वो सुलह कुल वाली उनकी पॉलिसी थी, तो generally he was a secular person, और ऊपर से योगा वशिष्ठ है, तो अपने शासन में अगर कुछ योगा को ट्रांसलेट करवा रहा है मतलब बंदा इंक्लूसिव होगा ना, मतलब थोड़ा सीखने वाला होगा, क्रिएटिव होगा, <clears throat> सेक्युलर होगा, तभी तो करवाएगा। तो मेरा वही ओरिएंटेशन गया कि योगा वशिष्ठ है तो अकबर के टाइम में भी कुछ ऐसा प्रोग्रेसिव हुआ होगा, and that was correct, that, that particular. इन सब चीज़ों को देखना ही नहीं है, आपको ये देखना है योगा वशिष्ठा, योगा से तुम क्या, योगा वशिष्ठा से क्या तुम ब्रेक कर सकते हो योगा को। योगा मतलब कुछ प्रोग्रेसिव चीज़ है, इंडियन जो हिंदू माइथोलॉजी है उसमें <clears throat> जो हिंदू स्क्रिप्चर है उसमें योगा है, ठीक है। तो उसमें है, तो तुम अगर उस पर्टिकुलर चीज़ को अगर ट्रांसलेट करवा रहे हो that means कि तुम सेक्युलर हो, और इन सब में ये औरंगजेब साहब तो बिल्कुल नहीं होंगे, शाहजहाँ का अपना अलग फोकस था, हुमायूं और अकबर में से अकबर वॉज मोज, या यहाँ पे ए एंड बी में थोड़ा तुम्हें वेटेज करना पड़ेगा कि अकबर को चूज करूँ या हुमायूं को, और Akbar was the inclusive one. तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल गया। ये क्वेश्चन है <clears throat> हाँ अब ये क्वेश्चन था लेवांट वाला, मेडिटेरियन का UPSC जनरली पूछती है, तो ये क्वेश्चन थीम से निकल जाता। यहाँ पे देखो क्रेडिट फैसिलिटी, इनका वर्ल्ड बैंक का क्वेश्चन पिछले काफ़ी पाँच छः साल से आया नहीं है, ये कोई इंपॉर्टेंट ही नहीं है, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आईएमएफ का क्वेश्चन उन्होंने 2020 में पूछा है, इस बार 2022 में दो क्वेश्चन पूछे, तो IMF is important one. यहाँ पे देखो ब्लैक होल है, आ, ये बोल रहा है कि कहाँ है, तो एक ही है ग्रेविटेशनल वेव्स का इन्होंने दस बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो ये हो जाता है। माइक्रोबिट्स है, मैरीन इकोसिस्टम का क्वेश्चन पूछा हुआ है इन्होंने बहुत बार। तो जो भी अपनी थीम इलीजा है ग्रेविटेशनल वेव्स, जो भी थीम से रिलेटेड कुछ होना, इस पर्टिकुलर चीज़ को आप नोट डाउन कर लो। ये देखो बहुत सारे क्वेश्चन है जो अपनी थीम के डायरेक्ट टॉपिक्स में से उठते हैं और वहाँ से निकल जाएंगे, ठीक है। फिर है find odd one out. Odd one out में क्या है, अब देखो यहाँ पे कॉकरोच, ये क्वेश्चन मेरा ऐसे ही निकला था, I had no idea इस जो बाईस वाले अटेम्प्ट में कि ये पर्टिकुलर जो चीज़ है ऑर्गेनिज्म से well known for the cultivators of the fungi. अब तुम्हें नहीं पता हो, लेकिन तुम्हें इतना पता है cockroach, crab and spider are not productive one, मतलब वो कोई प्रोडक्टिव स्पीसीज थोड़ा है, ये कॉकरोच, क्रैब एंड स्पाइडर थोड़ा ना करते हैं कुछ इकोसिस्टम में प्रोडक्टिव काम। आंट है तो पॉसिबिलिटी है आंट की हो सकती है, लेकिन आंट ऐसा नेगेटिव नहीं है, मतलब जैसे आप कॉकरोच को सुन के एकदम नेगेटिव हो जाते हैं ना कि वो जहाँ पे गंदगी होगी वहाँ पे आएंगे, गेटिंग that, तो कुछ प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे हैं। तो these are three, मतलब एक ऑड वन आउट वाला फॉर्मूला हो गया कि ये तीनों एक ही कैटेगरी में आते हैं, this particular one is different one. तो मैंने इसको क्लिक किया एंड ये सही हो गया ऑप्शन। और तुम्हें नहीं पता है कि आंट इतना प्रोडक्टिव काम करती होगी नहीं करती होगी, लेकिन तुम्हें ये पता है कि ये तीनों तो नहीं करते होंगे और ये तीनों ऑड वन आउट है, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जहाँ पे आपको ऑड वन आउट के साथ भी निकलना है। UPSC ने क्वेश्चन ऐसा पूछा भी हुआ, ठीक है। फिर है एक आप जेनरिक, ये जेनरिक चीज़ें हैं कुछ अभी मैं बता रहा हूँ कि ऑप्शन के थ्रू जाओ। अब देखो यहाँ पे ऑप्शन देखो, ऑप्शन क्या बोल रहा है कि भाई दो ही सही है, तो तुम्हारा माइंड अपने आप ये चीज़ पहले ही मतलब वो माइंड में आ जाएगी कि दो ऑप्शन गलत है यहाँ से। तो आपका क्या होगा ना, जब आप क्वेश्चन को अप्रोच करोगे तो आप चारों में नहीं फोकस करोगे, आपको पता है कि दो डेफिनेटली गलत है एंड दो डेफिनेटली सही है, गेटिंग that. यहाँ पे ऑप्शन देखो, मतलब इन चारों में से क्या बोल रहा है कि एक चारों में से तीन डेफिनेटली सही है, एक डेफिनेटली गलत है। तो एक बार ऑप्शन को देख लो, आपको कुछ अच्छा वो मिलेगा, आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। फिर आता है illogical negative statement generally are मतलब रॉन्ग। आपको क्या करना है, अपना कॉमन सेंस यूज करना है। यहाँ पे देखो probiotics are made of both, इसमें कुछ है नहीं। यहाँ पे देखो the organisms in the probiotic are found in the foods we ingest but they do not naturally occur in our gut. अगर गट में नहीं होते तो इतने सालों से हम लोग जो हमारे <clears throat> ancestors है उनकी गट की हेल्थ बहुत अच्छी थी। ये तो अभी जो फास्ट फूड वगैरह हैं उनकी वजह से हमारे जो डाइजेशन सिस्टम है और जो गट की हेल्थ है वो गंदी हुई, जो ख़राब हो रही है, उसकी वजह से प्रोबायोटिक आया। ये मॉडर्न चीज़ें हैं, पिछले कितने सालों से हम लोग सस्टेन कर रहे हैं, हमारी जो एंसेस्टर है वो सस्टेन कर रहे हैं। था ही नहीं उनके पेट में मतलब कि कुछ ऐसा जो भी ऑर्गेनिजम्स थे ये प्रोबायोटिक वाले, होगा भाई डेफिनेटली होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है और है भी, ठीक है। तो दो हट गया, सॉरी दो हट गया, दो हट गया, एक ऑटोमेटिक सही हो गया। और तीसरा देखो दे हेल्प्स इन, गेटिंग that तो आपको अभी क्या है, आपके पास दो ऑप्शन है। आइदर you are receptive कि आप चीज़ों को इनको सीख रहे हो, समझ रहे हो और अप्लाई कर रहे हो तो वेल एंड ओके कुछ लोग होते हैं ऐसे जो हमेशा क्वेश्चन करते हैं कि ये कैसे हो गया, वो कैसे हो गया। तो आप क्वेश्चन करते रहना, पेपर निकल जाएगा, मेंस भी आ जाएगा, मेंस भी निकल जाएगा, अगला आएगा, तुम नॉलेज के पीछे भागते रहोगे और नॉलेज में इतनी चीज़ें कवर अप होगी नहीं। मतलब मैंने दो टाइप के लोग देखे हैं अभी तक <clears throat> not in this journey even life में भी। कुछ लोग रिसेप्टिव होते हैं कि हाँ ये चीज़ें एग्जिस्ट कर रही है, कि भाई ये सामने तुम्हारे है कि ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है और ये बुक क्या बोल रहा है कि this probiotic probiotic है और बायोटिक है helps in digestion of milk sugars जब ये पूरा क्वेश्चन ही उसी के बेसिस पे है कि डाइजेशन की हेल्थ वगैरह उस पर तो <coughs> तुम्हें डरना नहीं है कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा। तुम्हारे पास ऑप्शन है, यहाँ से दो दो रास्ते निकलते हैं। एक ऐसे बंदे होते हैं बिल्कुल एकदम क्वेश्चन करने वाले हर चीज़ पे, ये तो ऐसे होगा ही नहीं भाई, और ऐसे हमें करना ही नहीं है UPSC का एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, आप अपना वे फॉलो करो। लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो रिसेप्टिव है कि मेरे को स्मार्ट वे में निकालता निकलना है, जो स्मार्टेस्ट पीपल होते हैं, क्योंकि कल को तुम डीएम होंगे तुम्हें बहुत सारी सिचुएशन फेस करनी पड़ेगी। तुम ये नहीं बोल सकते हो ना कि यार एकदम से वो आ गया, मतलब एकदम से फ्लड आ गई और मुझे पता ही नहीं था, एकदम से ऐसे क्वेश्चन आ गए मुझे पता ही नहीं था। तो you have to be like you have to embrace the uncertainty, not in the exam also, but आपको वहाँ पे जब फील्ड में होगे तब भी आपको जो अनसर्टेनिटी है उसको एम्ब्रेस करना पड़ेगा। तो आप अभी से करो कि मेरे को ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आएँगे जिसमें मेरे को बिल्कुल आइडिया नहीं होगा, बट ये है कि मैं अच्छे से उसको निकाल लूँगा और मैं निकालूँगा, मतलब ये अभी से माइंड को फोकस करके चलो, ठीक है। यहाँ पे देखो इलॉजिकल स्टेटमेंट यहाँ पे क्या लग रहा है कि articles made of it can be easily disposed, ठीक है, ऑफ बाय द इंसर्नेशन। आप आग लगा रहे हो, इंसर्नेट कर रहे हो without causing any green house gas emission. Reduce हो सकती है लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एलिमिनेट हो जाएगी गैस। फोर हटा दो, तीन ऑटोमेटिक से ही आ गया। आइदर वन will come और टू will come. To देखो, containers made of it can be use to store any, यहाँ पे इशू हो सकता है, कोई स्पेसिफिक एल्कोहलिक बेवरेजेस होगी जो नहीं होती होगी, ठीक है। पहला ईजी है तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता है। देखो ये क्वेश्चन एक्सट्रीम है, दोनों ईजी क्वेश्चन है, लीनियंट स्टेटमेंट है। ये पहला एक्सट्रीम है, दोनों लीनियंट है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे देखो soil does not play any role in the sulphur cycle. यार पूरी सल्फर साइकिल उसमें सोइल रोल ही नहीं प्ले करती है। दूसरा तुम सीधा हटा दो तो तुम्हारा एक ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। अब वन में आओ, a high content of organic matter in the soil drastically reduces, ये रिड्यूस नहीं करता, high content of organic matter होगा तो और जो इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होगी उसको अच्छा करेगा, not drastically reduce करेगा। नेगेटिव स्टेटमेंट है, बी आ गया, ठीक है। तो ये इलॉजिकल स्टेटमेंट है, प्लस यहाँ पे सल्फर साइकिल पूछी है तो कल को फॉस्फोरस साइकिल पूछ सकता है, पूछ सकता है और कोई और डिफरेंट साइकिल पूछ सकता है। तो मेक श्योर कि आप उनको प्रिपेयर करके जाओ। ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि when the earth was created more than four thousand million year ago there was fifty four percent oxygen था, बट कोई कार्बन डाइऑक्साइड नहीं थी।
इस गैस का इतना श्योरिटी के साथ तुम बोल रहे हो, जनरली थोड़ी बहुत क्वांटिटी में गैसेज होती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल गया, ये इलॉजिकल क्वेश्चन है, इलॉजिकल स्टेटमेंट बनाया हुआ, ठीक है। उसके बेसिस पे एक अपने आप सही हो गया। तीन में देखो, तीन ईजी है कि अगर लिविंग ऑर्गेनिजम्स ओरिजिनेट हुए तो वो मॉडिफाई करेंगे, गॉट that. हाँ, फिर आता है कि जो एंटायर वर्ड होता है वो हमेशा गलत होता है। हमेशा गलत क्यों होता है? एंटायर का मतलब श्योर, जैसे आपको बोला है कि जो पूरा इंडिया का कोस्टल है वो है श्योर। श्योर मतलब हर कोस्ट रीजन पे, हर पर्टिकुलर जो एरिया है उस पर तुम्हारा कोई स्पीसीज हो या फिर कोई तुम्हारा क्या बोलते हैं, कोई मिनरल हो या कोई वाटर बॉडी हो, वो पूरे उस जगह में मिलनी चाहिए। अगर एक दो किलोमीटर में भी नहीं मिली ना तब भी क्वेश्चन इनका गलत हो जाएगा। उसकी लीस्ट प्रोबेबिलिटी देखो, इस पर्टिकुलर एंटायर वर्ड की मीनिंग समझो। यहाँ पे बोल रहा है कि the monazite occurs naturally in the entire coastal जो सैंड्स है उसमें, कोस्टल सैंड्स मतलब ये पूरे रीजन्स में इतने में, और जनरली अगर थोड़ी बहुत में भी नहीं मिली तब भी UPSC का क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो एंटायर इज ऑलवेज रॉन्ग। यहाँ पे देखो लेवांट, यहाँ पे एंटायर बोल रहा है, एंटायर बोल रहा है मतलब पूरे में है, जनरली थोड़े बहुत, ये तो कंसेंसस बेस्ड है ना रफली, तो ये एंटायर गलत हो जाएगा। यहाँ पे बोलो it is found entire along the eastern coast, अगर थोड़े बहुत एरिया में पचास साठ किलोमीटर में नहीं पाई गई तब भी इनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो एंटायर और सम, एंटायर हमेशा गलत होगा और सम हमेशा सही होगा, ठीक है। फिर आता है, हाँ, UPSC क्या करती है, जब भी क्वेश्चन देगी ना तो साइड वाली चीज़ें बहुत पुटअप करती है। जैसे क्या करेगी <clears throat> क्वेश्चन इनको रूल ऑफ लॉ का देना है, जैसे ये, तो आपको क्या करना है, generally puts other events definition not related to question, जो क्वेश्चन के रिलेटेड नहीं है उनको देती है। जैसे यहाँ पे क्या दिया है, ये मान लो ये क्वेश्चन दिया है कि legislation which confers on the, ये पर्टिकुलर आप पढ़ो, रूल ऑफ लॉ की बात कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखो आर्टिकल ट्वेंटी देखो, रिलीजन वाला आर्टिकल हटा दो, ये है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, ये है तुम्हारा यूसीसी का, ठीक है। तो ये तीनों को हटाओगे तब भी आपका ऑप्शन आ जाएगा कि ये जो पर्टिकुलर तीन आर्टिकल है, तीन वो ऐसे ही घुसा दिए गए हैं, रूल ऑफ लॉ की बात नहीं कर रहे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे यूनिसेफ को घुसा दिया, यूनेस्को नहीं है, गेटिंग that. तो आपको हमेशा एक अल्टरनेटिव माइंड को साथ में लेके चलना है, स्प्लिट माइंड को। एक तुम्हारा कॉन्शियस उसी टाइम सोच रहा है, दूसरा माइंड ये सोच रहा है कि यार ये कहीं दूसरी चीज़ तो नहीं है। यहाँ पे देखो, ये जो मदन पल्ले का बोल रहा है कि आंध्र प्रदेश में क्या है, तो यहाँ पे देखना मदन, ये जो मैडम ब्लावस्की है and colonel Olcott set up the headquarter of the Theosophical Society first year, ये किया था अदियार में, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत हो जाता। फिर <clears throat> जो पट्टाभि सीतारमन है, led the Quit India Movement of Andhra Pradesh from here, ये यहाँ का नहीं था, इसकी I think कोई दूसरा प्लेस है, वो मुझे अभी एग्जैक्ट याद नहीं है, बट वो नहीं है। तो तुम ऐसे भी दो ऑप्शन को हटा सकते हो, बी एंड डी को। फिर आओ ए एंड सी में, अब अगर आपको थोड़ा बहुत पता हो तो निकल जाता, बट वही है कि तुम फिफ्टी फिफ्टी में रहते इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। यहाँ पे देखो एट्थ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस है, तो उन्नीस सौ बयालीस है, ठीक है। यहाँ पे आओ, the Congress ministry resigned in the seven provinces, ये किया था नाइनटीन थर्टी नाइन में जब तुम्हारा वॉर आया था, ये हट गया। The viceroy's executive council was expanded, ये हुई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में, तो ये दोनों इवेंट हट गए। मतलब ये जो particular B and C option है वो किसी और इवेंट की बात कर रहे हैं, इस पर्टिकुलर चीज़ की बात नहीं कर रहे हैं। गॉट that. तो ये दोनों हट गए। अब पहली देखो और डी देखो, अगर आपको थोड़ा पता हो कि अगस्त रेवोल्यूशन ये थी अपनी क्विट इंडिया मूवमेंट की, तो आपका क्वेश्चन निकल जाता। ये हो गया। आ, <clears throat> फिर आओ R two code of practices देखो रिस्पॉन्सिबल एंड रिसाइकलिंग बस कुछ नहीं करना है आपको, काम माइंड से जाना है, ऐसे नहीं जाना है कि are to मैंने पढ़ा ही नहीं है। This is the मतलब एक होता है ना कि बिल्कुल सबसे लॉ सोच होती है वो यही होती है कि मैंने नहीं पढ़ा है, भले ही नहीं पढ़ा हो ना, ऐसे तुम थोड़ा ना एक्सक्यूज दे सकते हो कि मैंने ऐसी कोई डिजास्टर देखा ही नहीं है। गेटिंग that, मतलब आप ऐसे नहीं कर सकते हो वो मतलब एडमिनिस्ट्रेशन में कि यार ऐसी मैंने कभी क्राइम ऐसा देखा ही नहीं है या फिर ऐसी चीज़ें नहीं मैंने ऑब्जर्व करी है या ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है। You can't do that, you have to have a मतलब, अ, जो सिचुएशन आ रही है उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। You can't say, you can't abdict your responsibilities, right. तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है कि आपको क्वेश्चन ब्रेक करके बनाना है, ठीक है। यहाँ पे, आ, इनको 9034 वाला जो एक्ट है उसका पूछना था, यहाँ पे इन्होंने ये घुसा दिया कॉन्स्टिट्यूशन का। गेटिंग that, constitution का ऐसा कुछ है ही नहीं, तो आपको ये समझना है। यहाँ पे इन्होंने क्या किया, सोशल कैपिटल दिया है, लेकिन ये ह्यूमन कैपिटल का है, ये ह्यूमन कैपिटल, ये सॉरी इंफ्रास्ट्रक्चर कैपिटल का है, और ये भी ह्यूमन कैपिटल का है एक तरीके से इनडायरेक्टली। बस सोशल कैपिटल का एक ही चीज़ बात कर रहे हैं पूरे आंसर में। <coughs> गॉट that. तो आपको हमेशा साइड वाला भी सोचना है। यहाँ पे देखो, this is the most, uh, beautiful question, जहाँ पे आपको ये पर्टिकुलर, uh, ट्रिक समझ आएगी कि इन्होंने पूछा है कार्बन फर्टिलाइजेशन। यहाँ पे देखो, increase temperature of earth due to increased concentration of carbon dioxide in the atmosphere, ये क्या है, ग्लोबल वार्मिंग है, not carbon fertilisation, इसको हटा दो। Increased acidity of ocean as a result of increased concentration of carbon dioxide in the atmosphere, this is ocean acidification, not carbon di, ये carbon fertilizer. Adaptation of all the living being on the earth to the climate change brought about by the increased concentration of carbon dioxide in the atmosphere, ये कहीं adaptation की बात ही नहीं कर रहा, बस एक ही ऑप्शन बच गया पीछे, increase the plant growth. Carbon fertilization से क्या होता है, ग्रोथ ही होती है। एग्रीकल्चर में तुम फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन क्यों यूज करते हो, ग्रोथ के लिए, ठीक है, due to increase concentration of carbon dioxide in the atmosphere. Easy question था, बस आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से ये जो पूरी ट्रिक है ये आपको समझ आई होगी कि UPSC जनरली ऐसी फालतू की चीज़ें घुसा देता है ऑप्शंस में, ठीक है। यहाँ पे देखो, ये हमने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी। हम्म, यहाँ पे देखो broad based trade and investment agriculture जो एग्रीमेंट है, ये 2017 का पेपर है। देखो इंडिया एससीओ का मेंबर बना था उसी टाइम जून 2017 में, ठीक है, तो इतना जल्दी नहीं करेगा। प्लस इसमें पाकिस्तान और दोनों है, चाइना है, तो उनके साथ तो तुम ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट ट्रीटी ऐसा कुछ जनरली नहीं करोगे। ओईसीडी में इंडिया मेंबर ही नहीं है। जीसीसी ये 2016 के प्री वाई क्यों पूछा है, तो थोड़ा बहुत आप अगर आप गूगल करके देखते हैं कि जीसीसी के साथ ऐसा कुछ ट्रेड एग्रीमेंट बन रहा है नहीं बन रहा है, तो आपको पता लगता है कि ऐसा कुछ है नहीं, ये सीधा हो गया। तो आपको एलिमिनेट भी करना है, गॉट that, ये हो गया। फिर आओ एम स्ट्रिप्स, हाँ ये तो डायरेक्ट एसोसिएशन से हो जाता, हाँ ये है बटलर कमीशन, ठीक है। <clears throat> अब एक चीज़ देखो, बटलर कमीशन बोल रहा है 1927, यहाँ पे बोल रहा है कि define the jurisdiction of centre and provincial government, ये 1919 में बात हो गई, इसको हटा दो। Define the powers of secretary of state, यार सेक्रेटरी ऑफ स्टेट 1858 में आया, तुम 70 साल में उसकी पावर डिफाइन करोगे, मतलब 70 साल बाद पावर डिफाइन करोगे। जैसे सीडीएस अभी आया है <clears throat> chief of defence staff, and 2080-90 में हम लोग उसकी पावर डिफाइन करेंगे, ये कितना इलॉजिकल स्टेटमेंट है। सेकंड हट गया impose the censorship on the national press तो प्रेस पे कब सेंसरशिप होती है? जब कोई प्रोटेस्ट हो या फिर कोई वर्ल्ड वॉर हो या फिर ऐसा हो। तो उन्नीस सौ सत्ताईस के टाइम तो उसका ऐसा कुछ था ही नहीं। मतलब वो तो पीसफुल पीरियड था ना तो तुम सेफली इसको हटा सकते हो। और प्रेस तुमने जनरली मॉडर्न इंडिया से पढ़ा है तो ऐसा कुछ है नहीं। पीछे बचा ये ये सबसे ऐसा टॉपिक है जो तुमने जनरली नहीं पढ़ा होगा स्टेट्स और जो गवर्नमेंट का रिलेशन है तो तुम सेफली जाओगे, तुम्हारे तीन एलिमिनेट हो गए तो एक बच गया। गेटिंग that अब कुछ वर्ड्स होते हैं कि influenced by bearing upon affected by इन सबको नोट डाउन कर लेना इंस्पायर्ड बाई ये ब्रॉड वर्ड होते हैं कि तुम किसी से भी इन्फ्लुएंस हो सकते हो, तुम तो बीरिंग अपॉन है, वो भी किसी में भी हो सकती है अफेक्टेड बाई भी हो सकते हो, ठीक है रिफ्लेक्टेड अपॉन ये अपना इंस्पायर्ड बाई ये ब्रॉडर वर्ड्स होते हैं और जहाँ पे जनरली सारे करेक्ट होते हैं। जैसे यहाँ पे देखो, जो गवर्नमेंट की बॉन्ड यील्ड है, वो किससे इन्फ्लुएंस्ड होती है? तो जनरली सब चीज़ों से होती है, ठीक है? आप इस पर्टिकुलर ऑप्शन को देखना, इन क्वेश्चंस को। यहाँ पे देखो which of the following provisions constitute have a bearing of education अब ये six schedule and seven schedule नहीं होगा, लेकिन आप सोचो कि सिक्स शेड्यूल में सोशल जस्टिस की बात की है फिफ्थ शेड्यूल में सोशल जस्टिस की बात की है, ये क्वेश्चन सारे इंटरप्रिटेशन के हैं। ठीक है सोशल जस्टिस में क्या है? एजुकेशन होगी तभी तो सोशल जस्टिस होगा ना। ये सारा जो पर्टिकुलर चीज़ें हैं वो इंटरप्रिटेशन की है। ये वर्ड है ना बीरिंग अपॉन ये इंटरप्रिटेशन पे डिपेंड करता है। तो इसमें जनरली सब होगा। तुम ये नहीं कह सकते कि फिफ्थ शेड्यूल में डेफिनेटली नहीं है। तुम ये नहीं कह सकते, देखो direct rural and urban local bodies तुम ये नहीं कह सकते कि यार इसमें एजुकेशन उनके जो लिस्ट है शेड्यूल लिस्ट है, उसमें एजुकेशन है सेवन शेड्यूल में एजुकेशन है, ठीक है fifth and six schedule fifth and six schedule में क्या है? अगर तुमने जनरली देखा हो फिफ्थ एंड सिक्स शेड्यूल में सोशल जस्टिस की तो बात की गई है ना तो ये जो बीरिंग अपॉन है, ये जो है, ये सारा इंटरप्रिटेड चीज़ें हैं, इनको ध्यान रखो, इनका इंटरप्रिटेशन वेराइड कर सकता है। यहाँ पे देखो other than the fundamental rights which of the following parts of the Indian constitution reflects the तो reflect the principle and provision of the अब रिफ्लेक्ट कर रहा है तो ये इंटरप्रिटेशन है इंटरप्रिटेशन में सब चीज़ें सही होगी। एक भी चीज़ अगर ह्यूमन राइट में थोड़ी भी बात करिए, किसी में एजुकेशन की बात करिए और किसी में सोशल जस्टिस की बात करिए, वो भी सही होगा। समझ आया आपको? I hope you are understanding this particular things फिर कुछ क्वेश्चन होते हैं जो एग्जैक्ट रेप्लिका होते हैं पीवाई क्यूज़ के। यहाँ पे देखो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट ये 2021 का है और 2020 में सेम क्वेश्चन पूछे हैं, ठीक है? ये देखो मनी मल्टीप्लायर ये 2018 में सेम डिटो क्वेश्चन है और ये 2021 में फिर से डिटो क्वेश्चन है। तो आप पीवाई क्यू को प्लीज़ एक बार अच्छे से देख के जाना। ये 2013 का डिटो क्वेश्चन है 2018 में फिर से डिटो क्वेश्चन पूछा है, ठीक है? हाँ ये हो गया। हाँ जनरली ऑर्गेनाइजेशन एंड मिनिस्ट्रीज गलत गलत क्यों होती है? क्योंकि वो एक फैक्ट है वर्ड का फैक्ट है, ठीक है? यहाँ पे देखो ऑर्गेनाइजेशन ये तुम्हारा ऑर्गेनाइजेशन <clears throat> ये तुम्हारा मिनिस्ट्री ठीक है? यहाँ पे तुम्हारा ये मिनिस्ट्री ठीक है? इस बार एक एक्सेप्शन था जिसमें जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क वाला और national institute of I think वो एक अर्बन अफेयर्स का कुछ था। हाँ national institute of urban affairs हाँ उसमें एक मिनिस्ट्री सही दी थी। तो exception are always there but generally गलत होगा मिनिस्ट्री <clears throat> क्योंकि मिनिस्ट्री एक फैक्ट है, ये ऑर्गेनाइजेशन ठीक है? ये ऑर्गेनाइजेशन ये डिस्क्रिप्शन ठीक है? They are some question can save हाँ कुछ क्वेश्चन होते हैं जिनका आपको कोई आइडिया नहीं होगा। जैसे ट्रिकलोचन है, अगर आपको नहीं पता है तो तुम इनमें कोई ऑप्शन चूज करने का कोई वे ही नहीं है, ठीक है? यहाँ पे उन्होंने हिंट भी नहीं दिया है।
<clears throat> Harmful when expose to the high level for long time, you have no idea, ठीक है। बिस्फिनॉल अगर कुछ नहीं पता है तो इनमें से चूज करना बहुत टफ है, तो इन टाइप के क्वेश्चन को छोड़ सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, this is the most important one, कि आपको जो स्टेटमेंट होता है उसका नेचर समझना है कि वो जेनरिक स्टेटमेंट है या पॉसिबिलिटी शो कर रहा है या लीनियंट स्टेटमेंट है, यूज ऑफ कैन है या नहीं है, सम यूज है या नहीं है, डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट है, जैसे tea board is the statutory body, ये डिस्क्रिप्टिव है, ठीक है, ये डिस्क्रिप्टिव है। जैसे मैं आपको एक ऑप्शन ये बताता हूँ, जैसे ये है जी सी एफ का ग्रीन क्लाइमेट फंड है, तो this is the descriptive statement of this particular thing, but ये फैक्चुअल है, ठीक है। तो आपको ये समझना है डबल फैक्चुअल है या सिंगल फैक्चुअल है, डिस्क्रिप्टिव है, लीनियंट है, ठीक है, या उसकी क्या बता रहा है, विशेषताएँ बता रहा है, और कुछ होते हैं सिंगल फैक्चुअल है या स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है वगैरह। अब आप देखो पाम ऑयल है, ये फैक्चुअल स्टेटमेंट है, ये जेनरिक है, ये जेनरिक है। मैं आपको, आप होल्ड करके इसको देखना, ये फैक्चुअल स्टेटमेंट है, ये डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट है, जेनरिक स्टेटमेंट है कि डिम-, जो, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली थी पाकिस्तान में उसकी बांग्ला की डिमांड हुई थी, होती है, जनरली होती है, ठीक है। ये देखो <clears throat> कैन बी रिसाइकल्ड, ये पॉसिबल स्टेटमेंट है, ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है कि एनी बेलकोल, और ये जेनरिक स्टेटमेंट है। आप प्लीज़ उसको होल्ड करके एक बार ही देख लेना, ठीक है। ये स्टेटमेंट फैक्चुअल है बट डबल फैक्चुअल है, सही है। ये स्टेटमेंट एक्सट्रीम है, ठीक है। ये है lenient statement, helps in possibility show कर रहा है, ठीक है। आपको समझना है स्टेटमेंट का नेचर, ठीक है। ये कैन पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, कैन, ये तीन ट्रिपल, एक फैक्चुअल है, ट्रिपल मतलब स्पेसिफिक फैक्चुअल है, वो जनरली सही होता है, ठीक है। W H O air quality वाला, ये डबल फैक्चुअल है, सही है। ये तुम्हारा फैक्चुअल स्टेटमेंट है, inclement weather, P M ten factual statement है, और excessive ozone in that case can trigger, possibility show कर रहा है, प्लस लीनियंट स्टेटमेंट है, ठीक है। <clears throat> Tea board descriptive statement factual, ये तुम्हारा फैक्चुअल, ठीक है, ये डबल फैक्चुअल, ठीक है। आपको स्टेटमेंट का जो पर्टिकुलर स्टेटमेंट बता रहे हैं हम लोग, उसका आपको पता होना चाहिए ये स्टेटमेंट किस टाइप का, ठीक है। मस्ट अडॉप्टेड, ये फोर्सफुल स्टेटमेंट है, मतलब नेगेटिव एक्सटर्नल, अ, वो स्टेटमेंट है, ठीक है। It has seamless portability across the, ये इसका ऑब्जेक्टिव है, एक तरीके से डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट है, ये गलत है। एवरीवन शुड, ये मेड वाला स्टेटमेंट है जो बनाया है इन्होंने, ठीक है, ये हो गया। <clears throat> ये फैक्चुअल हमने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी। आई आई ए बी देखो ये क्या है, government can reduce, possibility show कर रहा है, गवर्नमेंट ही तो, गवर्नमेंट के बॉन्ड है तो गवर्नमेंट कर सकती है, ठीक है। I I B provide protection to दे, अब इन्फ्लेशन इंडेक्स्ड बॉन्ड है तो प्रोटेक्शन तो देगा ही ना to the investor from the uncertainty regarding inflation. तुम्हारा इन्फ्लेशन के एडजस्ट करके तुम किसी चीज़ को प्रोवाइड कर रहे हो, बॉन्ड दे रहे हो, तो ऑब्वियसली प्रोटेक्शन देगा, सेम कोई इशू नहीं है, मतलब ऑप्शन को ही अल्टीमेटली वो डिस्क्राइब कर रहा है, ठीक है। थर्ड में देखो the interest and received as well capital, दोनों फैक्चुअल है, हट गया, ठीक है। मियाँ तानसेन है, this is the most, uh, beautiful question जहाँ पे आपको ये पर्टिकुलर, uh, समझ आएगा कि ये कैसे अप्लाई होगा। यहाँ पे इन्होंने क्या बोल रखा है, Tansen was the title given by Akbar, factual statement है, जेनरिक है, डिस्क्रिप्टिव है एक तरीके से, ये भी डिस्क्रिप्टिव है, ये भी डिस्क्रिप्टिव है, ठीक है। तो ये तीनों, ये तुम्हारा गलत हो जाएगा, पहला निकल गया, ठीक है। जनरली UPSC इन्वायरमेंट में कौन से क्वेश्चन पूछती है जो इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर रहे हैं, ट्रिक्लोचन, तुम्हारा बिस्फिनॉल, तुम्हारा ये ग्रीन वॉशिंग, ठीक है, फिर तुम्हारा ये बी ओ डी, फिर तुम्हारा माइक्रोबीट्स। तो आप जब भी ये क्वेश्चन मैंने इसलिए दिया है ये पर्टिकुलर चीज़ कि आप अभी जब भी इन्वायरमेंट कर रहे हो तो मेक श्योर करो कि जो ऐसी चीज़ें हैं ग्रीन वॉशिंग जैसी पिंक वॉशिंग हो, कोई इन्वायरमेंट के रिलेटेड जो इन्वायरमेंट को अफेक्ट कर रही है तो उनको प्रिपेयर कर लो, ठीक है। आ, एक आपको क्या करना है कि कॉन्ट्राडिक्टरी और कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री बोल रहा है कि web 3.0 technology enables people to control their own data. भाई तुम अपने डाटा को कंट्रोल कर सकते हो, कंट्रोल कब करोगे? जब वो ब्लॉकचेन बेस्ड होगा। सेंट्रल होता तो तुम करोगे नहीं ना। <clears throat> गेटिंग दैट, ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री है। फिर बोल रहा है कि web 3.0 is operated by user collectively, collectively कर रहे हो तभी तो ब्लॉकचेन बेस्ड है, कॉर्पोरेशन होता तो वो सेंट्रल हो जाता। ये तीनों स्टेटमेंट कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। <clears throat> ये दोनों स्टेटमेंट कॉम्प्लीमेंट्री आप एक बार पढ़ लो, एंड थर्ड उसका फैक्चुअल है, वो, अ, मल्टीपल फैक्चुअल है, ठीक है। ये देखो, in India there is a no law, यहाँ पे बोल रहे हैं as per the existing rules, मतलब एग्जिस्टिंग रूल्स, रूल्स है जो एग्जिस्ट कर रहे हैं, रूल्स एग्जिस्ट कर रहे हैं मतलब उस पर लॉ होगा। गेटिंग दैट। तो ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी है, कॉन्ट्राडिक्टरी मतलब एक आएगा एक नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इस कमेटी के बाद contempt of court act pass किया गया और in India the parliament is vested with the powers to make laws. तो लॉ पार्लियामेंट कर रही है तभी ये दोनों स्टेटमेंट कॉम्प्लीमेंट्री है कि पार्लियामेंट की पावर है तभी पार्लियामेंट ने एक्ट पास किया है, ठीक है। अब देखो इसमें कॉन्ट्राडिक्टरी कैसे है कि mandamus will not lie against a private organisation unless it is entrusted with the public duty, मतलब कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और उसको पब्लिक ड्यूटी करनी है तो मैंडेमस लग सकता है, ठीक है। Mandamus will not lie against a company even though it may be a government company. Government company होगी तो वो क्या करेगी, पब्लिक ड्यूटी करेगी जनरली। और पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन आपको लग रहा है ना कि कॉन्ट्राडिक्टरी है। <clears throat> यहाँ पे क्या बोल रहा है कि प्राइवेट कंपनी अगर पब्लिक ड्यूटी कर रही है तो उसको तुम मैंडेमस, मैंडेमस के दायरे में आ जाएगी, बट अगर गवर्नमेंट कंपनी है तब भी वो नहीं आएगी। मतलब ये क्या बोल रहे हैं कि even though it is may be a government company, government company होगी तो वो जनरली पब्लिक ड्यूटी करेगी, पब्लिक ड्यूटी करेगी तो क्या होगा, रिट पिटीशन के दायरे में आ जाएगी ना। तो ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट है, जनरली ये गलत है तो दूसरा सही होगा, ठीक है। हाँ ये है 80 मेंबर है तो एशिया में आई थिंक 60 मेंबर ही है, 59 60 मेंबर है, तो ये गलत हो गया। यहाँ पे बोल रहा है कि आउटसाइड एशिया, आइदर ये आएगा या ये आएगा, ठीक है। आ, ये आपको कॉन्ट्राडिक्टरी समझ आना चाहिए। यहाँ पे बोल रहा है consequences of heavy sand mining, negative बोल रहा है, ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है, पॉजिटिव नहीं होगा बट नेगेटिव नहीं है, ठीक है, नेगेटिव नहीं है, ये दोनों नेगेटिव है। ये हो गया। यहाँ पे देखो, अ, ये आई थिंक पीपल्स पार्टिसिपेशन वाला है। यहाँ पे देखो ये बोल रहा है कि Barren Island volcano is an active volcano. यहाँ पे बोल रहा है कि the last time Barren Island volcano erupted was in 1991 and it has remained inactive. एक बोल रहा है एक्टिव है, एक बोल रहा है इनएक्टिव है, तो दोनों सही नहीं होंगे, एक गलत होगा एक सही होगा। और जनरली तुमने देखा है तो वो एक्टिव वॉल्केनो, तो ये तुम्हारा गलत हो जाएगा और ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है, ठीक है, समझ आ गया। हाँ ये जो पर्टिकुलर है जो हैंडलिंग क्वेश्चंस जो पॉलिसी के रिलेटेड आते हैं वो मैं थर्ड पार्ट में डाल दूँगा और जल्दी एक दो दिन में वो पार्ट आ जाएगा, ऑलरेडी मैंने रिकॉर्डेड किया हुआ है। एंड इस पर्टिकुलर चीज़ की मैं पीडीएफ अपने Telegram चैनल पे डाल दूँगा, प्लीज़ वहाँ से एक्सेस करके आप एक बार देख लेना। एंड प्रैक्टिस करो बैठ के पीवाईक्यूज, जितनी साल के पीवाईक्यूज आप प्रैक्टिस करो एंड जितनी बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको एग्जाम, उस एग्जाम जो स्ट्रेस रहता है ना एग्जाम में, उसको फेस करने में आपको डिफिकल्टीज नहीं आएगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में and thank you so much for the watching.